यस बेटा, तो Bio-Chem डीटीएस बेटा ये है आपका ट्वेल्व नंबर, बारह नंबर का, जिसमें आपका टॉपिक है बेटा फोटोसिंथेसिस। मैं बेटा Ajay Kumar Soni from Kota city, botany team CLC। Yes बेटा, तो स्टार्ट किया जाए बेटा। यस बेटा, बेटा फर्स्ट क्वेश्चन है आपका accessory photosynthetic pigment in most green plants are. हरे पौधों में सहायक प्रकाश संश्लेषी वर्णक होता है। बेटा अपन जानते हैं कि क्लोरोफिल ए, क्लोरोफिल ए क्या होता है बेटा? एक सेंटर पिगमेंट होता है जिसको अपन बोलते हैं। बाकी आप देख लीजिए क्लोरोफिल बी, ये आपके जानते हैं बेटा कैसा होता है, एसेसरी होता है। कैरोटीनॉइड्स एंड जेंथोफिल, ये भी कैसा होता है बेटा, एसेसरी होते हैं। तो आप देखो बेटा option number second and option number third is the correct right. ठीक है बेटा, क्योंकि बेटा क्लोरोफिल ए है वो है आपका सेंटर, ठीक है ना बेटा, जो कंप्लीट। बाकी ये सब क्या कहलाते हैं आपके, ये एंटीना कहलाते हैं। यस बेटा, इसके बाद अगला क्वेश्चन है बेटा आपका question number second, in the C four pathway which of the following molecule combined with CO2? C4 पथ में, सॉरी बेटा, हाँ बेटा, C4 पथ में निम्नलिखित में से कौन सा अणु CO2 के साथ जुड़ता है? बेटा देखो C4, आप जानते हैं C4 plant, और C4 plant के अंदर मेनली PEP किसके साथ जुड़ता है बेटा? CO2 के साथ जुड़ता है। और आप जानते हो फर्स्ट जो प्रोडक्ट बनता है वो क्या बनता है? OAA बनता है। यस बेटा, तो इसलिए यहाँ पर C4 path अगर दे रखा है तो सबसे पहले जो कार्बोक्सिलेशन जो होगा वो किसके साथ होगा? CO2 के साथ होगा, अर्थात वो PEP के साथ होगा। तो आंसर इज द करेक्ट क्या हो जाएगा बेटा? PEP। Yes बेटा, अगला क्वेश्चन है question number third, which stage of the Calvin cycle utilize ATP? Calvin चक्र, केल्विन चक्र का कौन सा चरण एटीपी का उपयोग करता है?
बेटा केल्विन साइकिल अपन जानते हैं, और केल्विन साइकिल जो अपन स्टार्टिंग करते हैं बेटा अपन का, एक तो सी थ्री और एक सी फोर। तो सी थ्री साइकिल का मेन होता है केल्विन साइकिल, और केल्विन साइकिल के अंदर अपन जानते हो पहला होता है कार्बोक्सिलीकरण, होता है कि नहीं होता बोलो। सेकंड होता है रिडक्शन, तीसरा होता है रीजनरेशन, और फोर्थ आपका दोनों दे रखा है। इसका मतलब है एक तो रिडक्शन प्रोसेस होगी, दूसरी कौन सी होगी, रीजनरेशन प्रोसेस होगी। क्योंकि अपन देखते हैं बेटा यहाँ पर ट्वेल्व एटीपी यूज में आते हैं कि नहीं आते हैं, और रीजनरेशन में कितने आते हैं बेटा, सिक्स एटीपी यहाँ पर यूज में आते हैं। तो टोटल मिलाकर आप जानते हो कितने एटीपी आते हैं, वन ग्लूकोज के मोल से एटीन एटीपी यूज आते हैं कि नहीं आते। इसका मतलब है कार्बोक्सिलेशन के अंदर कोई भी एटीपी यूज नहीं आता, तो इसलिए यहाँ पर आंसर इसका कौन सा हो गया बेटा, फोर्थ हो गया, क्योंकि रिडक्शन में भी यूज में आते हैं और रीजनरेशन के अंदर भी यूज में आते हैं। ओके बेटा, अगला क्वेश्चन है आपका four, absorption spectrum of chlorophyll A so maximum absorption in and chlorophyll A, chlorophyll A का अवशोषण वर्णक्रम प्रकाश के तथा क्षेत्रों में अधिकतम अवशोषण दर्शाता है। अपन जानते हैं बेटा हमेशा क्लोरोफिल जो ए होता है वो एक तो ब्लू और दूसरा कौन सा होता है, रेड कलर। तो ये दो ऐसे स्पेक्ट्रम है जिसके अंदर बेटा एब्जॉर्बेशन मैक्सिमम होता है नीला और लाल के अंदर, ठीक है ना बेटा। तो ये आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ब्लू एंड रेड। यस बेटा, इसके बाद देखो अगला question, if green plant cells are incubate with O eighteen level CO2, which of the following molecule will we become radioactive when the cells are exposed to light? यदि हरे पौधे कोशिका ओ अठारह नामांकित CO2 के साथ इंक्यूबेट किया जाए तो कोशिका को प्रकाश के संपर्क में रखने पर निम्न में से कौन सा अणु रेडियो एक्टिव बन जाएगा? बेटा आप जानते हो केल्विन वेंसन साइकिल, और केल्विन ने आपको पता है कि सबसे पहले यहाँ पर ये एक डार्क रिएक्शन की खोज की बेटा, और इसमें आप जानते हो कि यहाँ पर जो कार्बन है अर्थात CO2 का जो फिक्सेशन होता है, तो इस कार्बन को यहाँ पर आपको पता है कंप्लीटली किसके साथ यहाँ पर किया गया, तो यहाँ पर ये कार्बन कहाँ कहाँ इस पथ के अंदर जाता है, इस कंप्लीटली ये कौन कौन से पथ से पास होता है, और लास्ट में ये किसका फॉर्मेशन करता है, क्योंकि आप जानते हो CO2 का क्या होता है, रिडक्शन होता है, और जब ये रिडक्शन करता है तो क्या बनाता है बेटा, ये ग्लूकोज बनाता है। क्या बनाता है, ये ग्लूकोज बनाता है। इसका मतलब है कि यहां पर आप जानते हो एक ग्लूकोज <coughs> क्या है बेटा? एक प्रकार की शुगर है। क्या है? एक प्रकार की शुगर, शर्करा। तो इसलिए आप जानते हो कौन सा आएगा आंसर, इज थर्ड क्लियर। अगला क्वेश्चन है बेटा आपका question number 6, which pigment is responsible for yellow to yellow orange. पीले से, पीले से पीला नारंगी पीला, पीले से नारंगी पीला रंग के लिए कौन सा वर्णक जिम्मेदार है? Yellow orange, yellow to yellow orange. अपन जानते हैं बेटा येलो टू येलो कौन सा ऑरेंज कहलाता है? एक प्रकार का रेड होता है। और रेड के लिए आप जानते हो कौन सा पिगमेंट होता है? कैरोटीनॉइड्स होता है। कौन सा होता है? कैरोटीनॉइड्स। तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा? Second is the clear answer. Question number 7, which of these is a type of green pigment? Which of these is a type of green pigment? निम्न में से कौन सा हरा वर्णक एक प्रकार का है? अब आप जानते हो बेटा हरा वर्णक ग्रीन पिगमेंट कौन होता है? मेन इंपोर्टेंट क्लोरोफिल। कौन होता है? क्लोरोफिल। अब चाहे वो क्लोरोफिल ए हो चाहे बी हो, ध्यान रखे है ना, दोनों में क्लोरोफिल आपका कंप्लीट रहेगा। तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा बेटा? Fourth answer is the right. अगला क्वेश्चन है question number 8, chlorophyll A appears A in colour and chlorophyll B appears B in colour in the. तो देखिए यहाँ पर क्रोमेटोग्राम के अंदर क्या बात चलती है अपन की। क्रोमेटोग्राम में क्लोरोफिल ए का रंग तथा क्लोरोफिल बी का रंग दिखाई देता है, क्रमशः क्या होंगे? तो क्रोमेटोग्राम में अपन जानते हैं बेटा ए और बी यहाँ पर आपको शो करने हैं ए और बी को, क्योंकि अपन को पता है कि यहाँ पर जो भी क्रोमेटोग्राम होता है उसको अपन क्या करते हैं बेटा, कलर डिफ्रेंशिएट करते हैं। तो कलर डिफरेंस के अंदर अपन देखते हैं कि एक तो ब्लू ग्रीन और दूसरा कौन सा होता है, येलोविश ग्रीन। इसका मतलब है यहाँ पर एक तो नीला होगा और दूसरा कौन सा होगा, पीला हरा होगा। तो इसलिए करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, फर्स्ट इज करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है बेटा, अगला क्वेश्चन है आपका question number 9, Which of the following is produced during the light reaction of photosynthesis? तो यहां पर क्या कह रहा है बेटा, देखिए, प्रकाश संश्लेषण की प्रकाशिक अभिक्रिया के दौरान निम्नलिखित में से कौन सा उत्पाद बनता है? अपन जानते हैं बेटा लाइट रिएक्शन कौन सा होता है, लाइट रिएक्शन। अब लाइट रिएक्शन में अपन जानते हो मेनली प्रोडक्ट क्या होते हैं बेटा, आप जानते हो। <clears throat> देखो एटीपी होता है, बिल्कुल होता है, NADPH2 बिल्कुल होता है। अब आपका देखो बहुत दे दिया NADPH2 और एटीपी बिल्कुल होता है, बट कार्बोहाइड्रेट नहीं होता है। तो इसलिए लाइट रिएक्शन के अंदर डायरेक्टली अपन देखते हैं एक तो एटीपी का फॉर्मेशन होता है और दूसरा NADPH2 का होता है। इसलिए यहाँ पर आंसर इज कौन सा जाएगा, third answer is the clear हो जाएगा बेटा।
अगला क्वेश्चन है question number 10, is the process of synthesis of ATP in the, कहने का मतलब है कि प्रकाश की उपस्थिति में, प्रकाश की उपस्थिति में एटीपी के संश्लेषण की क्रिया को क्या कहते हैं? अपन जानते हैं बेटा जब लाइट प्रेजेंस होता है तो आप जानते हो क्लोरोप्लास्ट के अंदर फोटोफॉस्फोराइलेशन की प्रोसेस होती है। तो फोटोन की प्रेजेंसी में एटीपी का क्या होता है, फॉर्मेशन होता है। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, फोटोफॉस्फोराइलेशन या प्रकाशीय फॉस्फोरिलीकरण के नाम से इसको जानते हैं। क्योंकि डायरेक्टली अपन फॉस्फोरिलीकरण नहीं कह सकते, क्योंकि फॉस्फोरीकरण में तो आप जानते हो यहां पर भी आपका जानते हो एटीपी का फॉर्मेशन होता है, बट वो किसकी प्रेजेंसी में हो रहा है भाई, लाइट की प्रेजेंसी में हो रहा है या ऑक्सीजन की प्रेजेंसी में हो रहा है। लेकिन यहां पर स्पेशली केस में क्या दे दिया आपको, लाइट की प्रेजेंसी में हो रहा है, तो स्पेशली क्या हो गया आपका यहां पर प्रकाशीय फॉस्फोरिलीकरण। ठीक है बेटा, तो answer is the to right. अगला क्वेश्चन है question number 11, photochemical phase does not include, photochemical phase does not include, प्रकाशीय रासायनिक अवस्था में शामिल नहीं है। बेटा अपन लाइट रिएक्शन देखते हैं तो लाइट रिएक्शन में देखो क्या है, लाइट एब्जॉर्बेशन यस होता है, water splitting, water splitting O2 बिल्कुल होता है, एटीपी एंड एनएडीपीएच2 फॉर्मेशन बिल्कुल होता है, बट CO2 का फिक्सेशन नहीं होता है, क्योंकि CO2 fixation आप जानते हो कहां पर होता है, ये डार्क रिएक्शन में होता है। कहां होता है बेटा, डार्क रिएक्शन में। इसलिए क्लियर आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, फोर्थ is clear हो जाएगा। ठीक है बेटा, अगला क्वेश्चन देखिए, question number 12, reaction center of pigment second is and reaction center of pigment first is. इसका मतलब क्या हुआ, आपका प्रकाश तंत्र सेकंड है, एक तो सेंटर और दूसरा कौन सा है, फर्स्ट है। और अपन जानते हैं बेटा अपन फर्स्ट में P S second P six eighty nanometre लेते नहीं लेते हैं, और फर्स्ट के अंदर कौन सा लेते हैं बेटा आप जानते हो पी सेवन हंड्रेड लेते हैं। तो सेकंड में कौन सा आ गया बेटा आपका पी सिक्स एट्टी और सेवन में कौन सा आ गया पी सेवन हंड्रेड। तो answer is the first is the clear. Okay बेटा, अगला क्वेश्चन बेटा question number 13, the biochemical object of the pigment first is not to, वर्णक तंत्र फर्स्ट की जैव रासायनिक प्रणाली में नहीं होता। बेटा अपन जानते हैं कि जब पिगमेंट फर्स्ट आपका रेगुलर चल रहा होता है तो यहां पर आप जानते हो यहां से शुरू होता है पी सेवन हंड्रेड से, तो आप जानते हो बेटा ये फोटोन को क्या करेगा, एब्जॉर्ब करेगा और यहां से इलेक्ट्रॉन एक्साइटिंग होगा। और ये आप जानते हो कि साइटोक्रोम के अंदर जाएगा, साइटोक्रोम से इलेक्ट्रॉन कैरियर से होता हुआ ये पीसी में जाएगा, ठीक है ना, और फिर लास्ट में अपन के पीसी के अंदर आ जाएगा। इसका मतलब है कि यहां पर आप देखो क्या first is synthesis of NADPH2 होता है, नहीं होता है, ध्यान रखना। दूसरा देखो सिंथेसिस एटीपी होता है, इलेक्ट्रॉन कैरियर होता है, पी सेवन हंड्रेड जो आप जानते हो ये कंप्लीटली इसके साथ में होता है। इसका मतलब है यहाँ पर कौन सा प्रणाली में नहीं होता है, तो क्लियर है क्या नहीं होगा बेटा, NADPH2 का संश्लेषण नहीं होगा। तो आंसर is the first वाला हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर है 14, which of the following is are formed during Z scheme of photophosphorylation। तो फोटोफॉस्फोराइलेशन प्रोसेस के अंदर जो जेड स्कीम आपने देखते हैं बेटा, तो जेड स्कीम आप जानते हो नॉन साइक्लिक वाली है। कौन सी वाली है बेटा? ये नॉन साइक्लिक प्रोसेस होती है। अब नॉन साइक्लिक प्रोसेस में क्या होता है, एटीपी बिल्कुल बनता है, NADPH2 का फॉर्मेशन बिल्कुल होता है, O2 का फॉर्मेशन बिल्कुल होता है, ऑल ऑफ these. इसका आंसर कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑल ऑफ these हो जाएगा, क्योंकि सारी प्रोसेसिंग किसमें चलती है, नॉन साइक्लिक प्रोसेस के अंदर चलती है। यस बेटा, अगला क्वेश्चन है four fifteen, for NADPH2 formation, NADPH2 formation, NADPH2 के निर्माण के लिए देखो अपन जानते हैं क्या पिगमेंट फर्स्ट रिक्वायर होता है, बिल्कुल होता है, सेकंड भी होता है। इसका मतलब both pigment first and second are required, दोनों ही होते हैं, ठीक है। ओनली स्ट्रोमा रिक्वायर्ड, इससे कोई मतलब नहीं है। तो इसका मतलब अपन को क्या समझ में आ गया बेटा, का यहाँ NADPH2 को जब फॉर्मेशन होगा तो फर्स्ट और सेकंड दोनों ही रिक्वायरमेंट होते हैं, दोनों के अंदर प्रोसेस जरूरत होती है। क्योंकि अपन देखें पी छह सौ अस्सी नैनोमीटर, यहां से आपको पता है इलेक्ट्रॉन जाता है, ठीक है ना। तो सबसे पहले ये पी क्यू इसको क्या करता है, इसको एब्जॉर्ब करता है, <clears throat> फिर साइटोक्रोम के अंदर जाता है, साइटोक्रोम से पीसी में जाता है, पीसी से आपके पी सेवन हंड्रेड के अंदर जाता है, और फिर यहाँ पर फेरोडॉक्सन इसको एब्जॉर्ब करता है, और फिर आप जानते हो फिर यहाँ पर ये N A D plus present रहता है जो फटाफट से एब्जॉर्ब कर लेता है। तो इसका मतलब है ये सेकंड है और ये कौन सा है, फर्स्ट है, तो ये दोनों ही रिक्वायरमेंट होगी तभी जाकर NADPH2 का फॉर्मेशन होगा। तो answer is the third is clear answer. अगला क्वेश्चन है 16, Pigment second is located on, pigment second कहां पर प्रेजेंट होता है? अपन जानते हैं पिगमेंट सेकंड बेटा आपका जो होता है मेनली, ये देखो inner side of thylakoid membrane, बिल्कुल सही है क्योंकि ये थाइलाकोइड मेम्ब्रेन होती है। थाइलाकोइड मेम्ब्रेन का जो इनर वाला पोर्शन होता है यहीं पर वाटर का स्प्लिटिंग होता है कि नहीं होता है? तो वाटर का जो स्प्लिटिंग हो रहा है वो इनर मेम्ब्रेन में हो रहा है, आउटर साइड में नहीं होगा, ल्यूमेन ऑफ थाइलाकोइड मेम्ब्रेन में नहीं होगा, स्ट्रोमल लैमेली में नहीं होगा। तो सेकंड स्थित कहां पर होता है? थाइलाकोइड झिल्ली की आंतरिक सतह पर होगा, मेम्ब्रेन पर होगा। ठीक है बेटा, अगला क्वेश्चन आता है 17, Which one of the following ions is essential for photolysis of water? इसका मतलब क्या हुआ कि जब फोटोलाइसिस होता है वाटर का तो कौन सा आयन एसेंशियल होता है? क्योंकि अपन को पता है कि एक तो बेटा आपका होता है मैग्नीज और दूसरा कौन सा होता है क्लोराइड। तो क्लोराइड और मैग्नीज आयन दोनों ही रिक्वायरमेंट होता है, लेकिन ये आपको यहाँ पर दे रखे हैं चार ऑप्शन, इन चार ऑप्शनों में से कौन सा मेन करेक्ट करना है? तो देखो कौन सा आ गया, मैग्नीज is the correct आ गया। बाकी अगर यहाँ पर क्लोराइड भी होता तो क्लोराइड भी सही जाता। इसका मतलब केवल एक ऑप्शन दे रखा है तो आपको ध्यान रखना है, इसलिए correct answer is the first is manganese. अगला बेटा क्वेश्चन नंबर है 18, in cyclic photophosphorylation the electron release by reaction center is ultimately accept by. देखो बेटा, अगर चक्रीय फास्फोरीकरण अपक्रिया केंद्र पी सेवन हंड्रेड द्वारा निष्कासित किया गया इलेक्ट्रॉन अंततः ग्रहण किया जाता है। बेटा मैंने अभी आपको बताया था पी सेवन हंड्रेड यहां से इलेक्ट्रॉन भी आप जाएगा, एक्साइटिंग होगा, तो सबसे पहले इसमें कौन एक्सेप्ट करेगा, एफ डी इसको एक्सेप्ट करेगा। एफ डी से होता जो ये साइटोक्रोम बी में जाएगा, फिर साइटोक्रोम सी में जाएगा, फिर पीसी में जाएगा, और पीसी से पुनः आपका इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, पी सेवन हंड्रेड में आ जाएगा। इसका मतलब है कि इलेक्ट्रॉन जहां से गया मूल स्थिति पर वहीं आ गया। इसका मतलब है ये कौन सी प्रोसेस है, साइक्लिक, तो इसलिए नाम क्या दिया है पर, साइक्लिक फोटोफॉस्फोराइलेशन। तो इलेक्ट्रॉन जहां से गया वहीं आ गया। इसका मतलब है ऑप्शन देखो यहाँ पर फेरोडॉक्सिन बिल्कुल चला आगे जाएगा, एनएडीपी से कोई मतलब नहीं है। रिएक्शन सेंटर पी सेवन हंड्रेड बिल्कुल राइट आंसर is third, क्योंकि जहां से गया वहीं पर इलेक्ट्रॉन आ गया। तो इस कौन सा आंसर हो जाएगा, तीसरा आंसर is the correct हो जाएगा बेटा। अगला है question 19, breakdown of proton gradient developed during chemiosmosis leads to the release of।
रसोपरासरणी के दौरान विकसित प्रोटॉन प्रवणता टूटने से किसका विमोचन होता है? बेटा ये अपन जानते हो, ये कीमोस्मोसिस होता है। इसमें आप जानते हो बेटा प्रोटॉन एक्यूमुलेट होते रहते हैं रेगुलर, वाटर का स्प्लिटिंग होता है, और जब ये प्रोटॉन एक्यूमुलेट होते रहते हैं तो यहाँ पर प्रोटॉन ग्रेडियंट बहुत ज्यादा हो जाता है। तो आप जानते हो फिर ये प्रोटॉन ग्रेडियंट जब ब्रेक होता है तो ब्रेक होकर आप जानते हो बेटा ये किस फॉर्म में आता है, यहाँ पर ये एटीपेज एटीपेज एंजाइम होता है, तो ये किसके अंदर चेंज कर देता है, इसको एटीपी के अंदर चेंज कर देता है। इसका मतलब है एनर्जी रिलीज करता है। तो वो क्या हो गया, option is the correct third answer बिल्कुल क्लियर हो गया, क्योंकि एनर्जी को क्या करेगा, रिलीज करेगा बेटा। अगला क्वेश्चन आता है 20, which of the following statement about dark reaction is correct? अप्रकाशिक अभिक्रिया के बारे में, अप्रकाशिक अभिक्रिया के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चलो देखो भाई क्या है। <clears throat> They occur in dark reaction, बिल्कुल ये अंधकार में होती है, नहीं है, क्योंकि आप जानते हो ये तो लाइट की प्रेजेंसी में होती है। These are directly depend on light, ये प्रत्यक्ष प्रकाश पर निर्भर होती है, ये भी नहीं होता है। They are dependent upon the product of synthesis during light reaction, ये प्रकाशिक अपक्रिया से बनने वाले उत्पादों पर निर्भर करती है, बिल्कुल करती है, क्योंकि जो लाइट रिएक्शन में जो प्रोडक्ट बनते हैं एटीपी और NADPH2, उनको कौन ग्रहण करते हैं, वो CO2 ग्रहण करता है, अर्थात बेटा कंप्लीटली वो डार्क रिएक्शन में यूज में आते हैं। तो इसलिए डार्क रिएक्शन के लिए कौन सा करेक्ट हो गया, तीसरा करेक्ट is the सही आंसर हो गया आपका। ओके बेटा, अगला चलो question number 21, in C4 plants Calvin cycle enzyme are present in. C4 पौधों में कैल्विन चक्र के एंजाइम उपस्थित होते हैं, क्योंकि अपन जानते हैं बेटा C4 cycle आप जानते हो एक तो मीजोफिल सेल्स के अंदर होता है और दूसरा बंडल शीथ सेल्स के अंदर होता है। तो मीजोफिल सेल्स के अंदर तो आप जानते हो बेटा यहाँ पर ओ ए ए का फॉर्मेशन होता है जो मैलिक एसिड के अंदर चेंज हो जाता है। अब मैलिक एसिड जैसे ही अपन कंप्लीटली बेटा यहाँ पर एक CO2 का मॉलिक्यूल्स रिलीज करता है और इसको कौन एक्सेप्ट कर लेता है, आर यू बी पी, तो किसका फॉर्मेशन कर देता है यहाँ पर, ये ग्लूकोज का फॉर्मेशन करता है। इसका मतलब है ये कैल्विन साइकिल जो चला है वो कहाँ पर चला है, बंडल शीथ सेल्स के अंदर चला है। इसलिए आपको ध्यान रखें तो सी फोर में एंजाइम उपस्थित कहाँ होंगे, कैल्विन चक्र के बंडल शीथ सेल्स के अंदर होंगे। तो आपका कौन सा आंसर आ गया, chloroplast of the bundle sheath cells. Answer is the second is the right answer. Okay बेटा, क्योंकि ये बंडल शीथ या पुलाच्छद कोशिकाओं में ही उपस्थित होंगे।
इसके बाद है question number 22, match column first and match column second, select the correct option from the code given the below. जो भी आपको दे रखा है उनको क्या करना है बेटा, दोनों को सम्मिलित करना है। चलो करो भैया। C four plant, C four plant आप जानते हो जिसमें क्रेंज एनाटॉमी होती है। क्लोरोफिल बी अभी बताया था एसेसरिक, एसेसरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होते हैं। पिगमेंट सेकंड, पिगमेंट सेकंड आप जानते हो जिसमें फोटोलाइसिस ऑफ वाटर होता है। और सीएम साइकिल आप जानते हो बेटा ये एक सेकुलेंट प्लांटों में होता है, जैसे एलोए वेरा है, ठीक है, तो ये उसका हो गया। तो देख लीजिए कौन सा हो गया, ए का फोर्थ हो गया, ए का फोर्थ, ए का फोर्थ में देखो कौन कौन से में फर्स्ट में ही ऑप्शन है और तो किसी में दे नहीं रखा है। क्लोरोफिल बी वाला देख लीजिए, बी का कौन सा है, सेकंड है, बी का सेकंड आ गया, ठीक है। सी का बताओ, देखो सी का थर्ड हो गया क्या, सी का थर्ड फोटोलाइसिस ये वाला आ गया, ठीक है। डी का फर्स्ट हो गया, ये डी का फर्स्ट हो गया। तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा, first answer is the clear. अगला क्वेश्चन है 23, सेलेक्ट द इनकरेक्ट पेयर। चलो भैया इनकरेक्ट कौन सा है, टू कार्बन कंपाउंड एस्पार्टिक एसिड हो सकता है क्या, नहीं होगा, इसका मतलब है ये नहीं हो रहा। 3 कार्बन वाला पीजीए बिल्कुल होगा। 4 कार्बन कंपाउंड मैलिक एसिड होता है बिल्कुल, फोर सी बोलते हैं इसको अपन, इसको थ्री सी बोलते हैं। 5 कार्बन वाला कंपाउंड आरयूबीपी होता है, 5 कार्बन वाला ये होता है। तो बाकी के ये सब मैच कर रहे हैं, बट कौन सा मैच नहीं कर रहा, एस्पार्टिक एसिड नहीं कर रहा, क्योंकि ये भी लगभग आप जानते हो 4 कार्बन के आसपास होता है, इसलिए आपका ये कौन सा आंसर हो जाएगा, first answer is the correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 24, identify the correct sequence of stage of Calvin cycle. देखो केल्विन साइकिल के अंदर कौन सा क्रम सही है। केल्विन साइकिल में अपन जानते हैं पहले बेटा कौन सा प्रोसेस होता है, जब CO2 के साथ कौन जुड़ता है, आरयूबीपी। तो इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं, कार्बोक्सिलेशन बोलते हैं। उसके बाद क्या होता है, रिडक्शन होता है, जहां पर एटीपी यूज आते हैं। उसके बाद आप जानते हो रीजनरेशन प्रोसेस होती है जो पुनः वहीं पर लाती है। तो तीन प्रोसेस आपका रेगुलर चलेगी, कार्बोक्सिलेशन, रिडक्शन और रीजनरेशन। तो करेक्ट आंसर इसका कौन सा हो जाएगा, third answer is the correct हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है 25, CO2 combined with RuBP in the presence of enzyme Rubisco to form 3 PGA. This process of Calvin cycle is include under. Enzyme जो होता है रूबिस्को की उपस्थिति में CO2 RuBP के साथ संयोजित कर, होकर 3 PGA बनाता है। केल्विन चक्र की यह क्रिया निम्न से अंतर्गत आती है। भाई सिंपल सी बात है, अभी मैंने बताया था आपको RuBP अगर यहाँ पर है कौन सा थ्री पीजीएस का मतलब है सी थ्री साइकिल है, और सी थ्री साइकिल सी ओ टू के साथ जुड़ता है, तो यहाँ पर पहला फर्स्ट प्रोडक्ट क्या बनेगा जल्दी बताओ।
तीन कार्बन वाला ही तो बनेगा पीजीए। तो इसी प्रोसेस को अपन क्या करेंगे, कार्बोक्सिलेशन। जहां पर CO2 का यूज होता है कार्बोक्सिलेशन, जहां CO2 release होता है वहां पर डीकार्बोक्सिलेशन। सिंपल सी बात है। इसलिए कौन सा आंसर आ जाएगा आपका, कार्बोक्सिलेशन is the clear हो जाएगा। इसके बाद है अगला 26, where does glucose synthesis take place in C4 cycle. C4 cycle में देखते हैं भाई ग्लूकोज का संश्लेषण कहां पर होता है। अभी मैंने बताया था बेटा आपके कि यहां पर ये तो होती है मीजोफिल सेल और इधर होती है कौन सी, बंडल शीथ सेल। तो बंडल शीथ सेल के अंदर आप जानते हो कि कैल्विन के जो एंजाइम्स होते हैं वो कहां पर होते हैं, इस बंडल शीथ सेल्स के अंदर होते हैं। तो यहां से जो CO2 release हुई है ये आरयूबीपी क्या करता है, एक्सेप्ट कर लेता है और कंप्लीटली यहां पर ये ग्लूकोज का फॉर्मेशन करता है, ठीक है ना। तो ग्लूकोज संश्लेषण के एंजाइम कहां पर होते हैं, मेनली पोलाच्छद कोशिकाओं में, अर्थात बंडल शीथ सेल्स के अंदर होते हैं। सी फोर साइड में ग्लूकोज संश्लेषण कहाँ होता है, तो केवल ग्लूकोज का संश्लेषण पूछा है, ठीक है ना बेटा, इसलिए ध्यान रखना आपको। क्वेश्चन नंबर है 27, during fixation of one molecule of CO2 by the C3 plant, number of ATP and NADPH2 required are. <clears throat> पौधों के द्वारा CO2 के एक अणु के स्थिरीकरण के दौरान एटीपी तथा NADPH2 के कितने अणुओं की आवश्यकता होती है। बेटा अपन जानते हैं कि अगर मान लीजिए यहाँ पर एक फॉर्मूला देखा होगा CO2 H2O C6 H12 O6 है ना, O2 और H2O जो भी है, तो यहाँ पर 12 लेते हैं और यहाँ पर लेते हैं 6 लेते हैं। तो अपन को पता है कि बेटा यहाँ पर जब ग्लूकोज का एक मॉलिक्यूल से बनता है तो इसके लिए आप जानते हो कितने एटीपी और एनएडीपीएच रिक्वायरमेंट होते हैं, क्योंकि अपन देखते हैं कि अपन को ध्यान में रखना चाहिए यहाँ पर बेटा आपके 12 और 6 कितने हो गए, 18 तो एटीपी, ठीक है ना, टोटल मैं पूछ रहा हूं, ठीक है, और 12 NADPH2, तो ये आपको बना है एक ग्लूकोज के मोल के लिए। और एक ग्लूकोज के मोल के लिए आपको पता है कि यहाँ पर ये साइकिल कितनी बार चलता है, 6 बार चलता है। इसका मतलब है कि अगर इसका 6 का यहाँ पर क्या दे देंगे आपको, डिवाइडेड कर देंगे तो कितना आ गया, तो 3 एटीपी तो इधर आ गए और 2 क्या आ गए, 2 NADPH2 आ गए। तो कौन सा है जल्दी बताओ, पहला ही आपका ऑप्शन है 3 एटीपी और 2 NADPH2। It is clear, okay बेटा। अगला क्वेश्चन है 28, Consider following statement with respect to the C4 path and select the correct ones.
सी फोर चक्र के संबंध में निम्न कथनों को देखिए और सही विकल्प चुनिए। हाँ भाई क्या है, देखो mesophyll cells possess both rubisco and PEPcase enzyme. Mesophyll कोशिकाओं में रूबिस्को और पेपकेज दोनों एंजाइम हो सकते हैं। बोलो मीजोफिल, जबकि आपको पता है कि मीजोफिल सेल्स के अंदर केवल और केवल कौन सा होता है, पेपकेज होता है। कौन सा होता है, पेपकेज होता है। कौन सा नहीं होता, रूबिस्को नहीं होता। ठीक है, तो ये क्या हो गया, गलत हो गया। दूसरा देखो, initial CO2 fixation occur in mesophyll cells, बिल्कुल सही है, क्योंकि CO2 का जब ही इनिशियल होगा तो आपका यूज में मीजोफिल सेल्स के अंदर होगा, बिल्कुल सही है। फाइनली CO2 fixation आप जानते हो बंडल सी सेल्स के अंदर होता है, तभी तो आप जानते हो कैल्विन साइकिल चलता है, तभी ग्लूकोज का फॉर्मेशन होगा। इसका मतलब आपका second and third is the right. तो कौन सा ऑप्शन होगा बेटा आपका, सेकंड। तो थर्ड, सेकंड और थर्ड दोनों ही क्या होंगे, राइट होंगे। ठीक है बेटा। क्वेश्चन नंबर है 29, how many number of CO2 molecules are required to synthesize one molecule of glucose during C3 cycle? तो C3 cycle, तो C3 cycle में क्या हो गया बेटा आपके completely, how many number of CO2 molecules are required to synthesize one molecule of glucose during C3 cycle? तो C3 चक्र के दौरान ग्लूकोज के एक अणु के संश्लेषण के लिए CO2 के कितने अणुओं की आवश्यकता होगी? अभी मैंने बेटा आपको एक डायग्राम बनाया था, याद करो, CO2 plus H2O C6 H12 O6, इसका मतलब क्या हुआ, यहां पर आपने इसको किया तो 6 CO2 आते कि नहीं आते हैं? तो ग्लूकोज का जब यहां पर एक मॉलिक्यूल्स बनता है तो कितने यहां पर CO2 की रिक्वायरमेंट होती है, 6 मॉलिक्यूल्स। तो कितने की होती है, 6 की, क्योंकि CO2 क्या होता है, रिडक्शन होता है। तो रिडक्शन होता है तो सिंपल सी बात है, कौन सा आंसर सही है, इज the 6 answer बिल्कुल राइट हो गया। तो रूबिस्को बेटा आप जानते हो कि एक तो CO2 से भी प्रोसेस करता है और दूसरा O2 से भी करता है, तो इसको बोलते हैं कार्बोक्सिलेज और इसको क्या बोलते हैं, ऑक्सीजनेज। इसका मतलब है आपके इसका पूरा नाम जो हो जाएगा RUBP, carboxylase और ऑक्सीजनेज। ठीक है, क्योंकि ये दोनों से क्रिया कर सकता है। तो ये क्वेश्चन आंसर आपका आएगा थर्ड आंसर। अगला है क्वेश्चन नंबर आपका 31, मैच इज द कॉलम। बिल्कुल मैच करते हैं बेटा कॉलम, कौन कौन से कॉलम आते हैं आपके। C three plant, C three plant के लिए आप जानते हो मेनली वीट के लिए आता है, ठीक है, वीट है, एक आप राइस है, तो ये सब सी थ्री प्लांट है, है ना। सनफ्लावर है, ये सब सी थ्री प्लांट है। सी फोर प्लांट आप जानते हो बेटा मेज और शुगर केन। सी टू पौधा आप जानते हो, आप जानते हो केवल और केवल फोटो फॉस्फोराइलेशन। तो यहां पर आप देखो ऑप्शन कौन कौन से आ रहे हैं बेटा आपके, ये ए का थर्ड, ए का थर्ड ये वाला था, बी का सेकंड, बी का सेकंड ये वाला था, और सी का फर्स्ट, और सी का फर्स्ट ये वाला था। तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा, third answer is the clear हो जाएगा। ठीक है बेटा, इसके बाद आता है अगला क्वेश्चन आपका 32, which of the following organelle does not participate in photophosphorylation. तो निम्न में से कौन सा कोशिकीय अंगक प्रकाशीय श्वसन में भाग नहीं लेता? क्योंकि अपन जानते हैं बेटा जो फोटोफॉस्फोरेशन के अंदर एक तो होता है कहां पर, क्लोरोप्लास्ट के अंदर, दूसरा किसमें होता है पर ऑक्सीसोम, तीसरा किसमें होता है माइटोकॉन्ड्रिया। तो तीन ऑर्गेनेल है जहां पर फोटो रेस्पिरेशन की प्रोसेस होती है। इसका मतलब है कि कौन सा आंसर नहीं है, फोर्थ आंसर आपका नहीं है। इसका मतलब है कौन सा आंसर हो जाएगा, फोर्थ आंसर वाला सही हो जाएगा, क्योंकि गोल्जी बॉडी इसमें नहीं आएगा, जबकि आ जाता है ये इसमें, इसमें होता है, उसमें होता है। अगला है 33, which occur during C two cycle. C two चक्र के दौरान होता है। भाई सी टू चक्र आप जानते हो बेटा ये एक कैसी प्रोसेस है, ये एक यूजलेस प्रोसेस है। कैसी प्रोसेस है बेटा, यूजलेस प्रोसेस है, वेस्टफुल प्रोसेस है, इसका कोई भी उपयोग नहीं है, है ना। ना तो कोई इसमें एटीपी बनते हैं, ना कोई एनएडीपीएच2 बनते हैं, आप जानते हो बेटा, ना ही इसके अंदर कोई स्पेशल शुगर बनती है। इसका मतलब है कि फालतू की प्रोसेस होती है ये, क्योंकि रूबिस्को किससे प्रोसेस कर लेता है, ऑक्सीजन से यहाँ पर कंबाइंड हो जाता है। और आप जानते हो जब ये होता है तो एटीपी और खर्च हो जाते हैं, तो इसलिए एटीपी का क्या होता है यहाँ पर यूटिलाइजेशन होता है। बाकी के ना तो ये होता है, ना ये होता है और ना ये होता है। तो इसका मतलब है आपका answer is the second is correct. अगला बेटा है 34, where is the maximum number of protons found in a chloroplast. हरित लवक में प्रोटॉन की अधिकतम संख्या कहां पाई जाती है? तो हरित लवक क्लोरोप्लास्ट आप जानते हो बेटा, ये क्लोरोप्लास्ट है, ये क्लोरोप्लास्ट है, है ना। क्लोरोप्लास्ट के अंदर आप जानते हो ये ग्रेना है, ठीक है, ये ग्रेना वाली है, ग्रेना, और ये पूरा स्ट्रोमा वाला पार्ट है। अब इस क्लोरोप्लास्ट के अंदर अपन जानते हैं कि एक थाइलोकोड की अपन बात करें, ये थाइलोकोड है और थाइलोकोड के अंदर ये ल्यूमेन है इसकी, ठीक है। इसी ल्यूमेन के अंदर अपन जानते हो इनर मेम्ब्रेन में क्या होता है, वाटर का स्प्लिटिंग होता है, तो रेगुलर बेटा यहाँ पर प्रोटॉन एक्यूमुलेट होते रहे नहीं होते हैं। तो यही पूछा है इसमें, where is the maximum number of proton found in chloroplast. तो क्या होंगे, पीठिका में, स्ट्रोमा में होंगे? नहीं होंगे। ल्यूमेन और थाइलोकोड यस बेटा। आउटसाइड और इंटरनल मेम्ब्रेन नहीं होंगे। ग्रेना सरफेस नहीं होंगे। तो क्लियर आंसर कौन सा हो गया, सेकंड इज द क्लियर हो गया, क्योंकि इसकी जो ल्यूमेन होती है आप उसी के अंदर मेनली प्रोटॉन क्या रहते हैं, मैक्सिमम रहते हैं।
अगला है बेटा आपका 35, what is the saturation point of the CO2 in C3 plant in, भाई आपने हमें एनसीईआरटी में क्लियर कर रखा है बेटा, C3 के लिए आपको पता है 450 म्यू फर्स्ट एल वन है ना, और C4 के लिए दे रखा है आपको 360 म्यू फर्स्ट एल वन, इसलिए ध्यान रखना यहाँ पर कितना आएगा 450 is the clear answer. Question number 36, which of the following is not an external factor influencing photosynthesis? निम्न में से कौन सा प्रकाश संश्लेषण को प्रभावित करने वाला बाह्य कारक नहीं है? सिंपल सी बात है, इसका मतलब है जो इंटरनल फैक्टर है, और इंटरनल फैक्टर कौन है? क्लोरोफिल है, क्योंकि बाकी तो आप जानते हो कि ये बाहर वाले हैं सारे, बट कौन सा नहीं है? क्लोरोफिल नहीं है। तो answer is the 4। 37, how many ATP and NADPH2 are respectively produced in the process of photorespiration? अभी मैंने आपको समझाया था थोड़ी देर पहले, याद करो कि फोटो रेस्पिरेशन की प्रोसेस के अंदर ना तो कोई एटीपी का फॉर्मेशन होता है और ना ही NADPH2 का फॉर्मेशन होता है, इसलिए यहाँ पर देखो 0 0, इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा? 4। 38, Moll's half leaf experiment proved that it's essential for photosynthesis to take place. क्योंकि मॉल ने बेटा आपको पता है कि एक आपका एक्सपेरिमेंट किया था लीफ का, याद करो है ना, इसके लीफ वाला आधे वाले पोर्शन को क्या कर दिया, यहाँ पर इसको बेटा एक वेल जार के अंदर बंद कर दिया या इसको अंधेरे में रख दिया। तो बाद में पता लगा कि इतना जो पोर्शन था, ये वाला पोर्शन, ये आपका नॉन ग्रीन हो गया था। इसका मतलब है ये तो ग्रीन वाला पोर्शन था, ये फोटोसिंथेसिस कर रहा था, बट ये फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहा था। तो इन्होंने देखा कि अब इसमें क्या किया इन्होंने, KOH का एक सॉल्यूशन भी रख दिया। तो KOH क्या करता है, ये मेनली CO2 को एब्जॉर्ब करता है। तो मैक्सिमम उन्होंने क्या कर लिया, CO2 को एब्जॉर्ब कर लिया। अब CO2 absorb कर लिया तो इसका मतलब है कि प्लांट के लिए, लीफ के लिए क्या नहीं मिल पाई, CO2 नहीं मिल पाई। अब CO2 नहीं मिल पाई तो भोजन नहीं बना पाया, इसका मतलब है वो कंप्लीटली भोजन एक्यूमुलेट नहीं हो पाया। इसका मतलब इन्होंने ये बताया था कि यहाँ पर बेटा जब भी फोटोसिंथेसिस होता है तो CO2 की रिक्वायरमेंट होती है। तो ये बात किसने बताई थी, मोल ने बताई थी। अगला है question number 39, who demonstrated that green plant purify the flour produced by breathing animals and burning candles. ये आपने प्रयोग एक बार और देखा होगा, कौन से ने बताया था कि याद करो इन्होंने बेटा दो बेल जार लिए थे, ठीक है। एक बेल जार में पहले उन्होंने क्या किया कि एक तो प्लांट लिया, ठीक है, और एक क्या लिया बेटा यहाँ पर, कंप्लीटली मोमबत्ती ली, कैंडल लिया। लेकिन अपने देखा कि यहाँ पर आपके प्लांट और कैंडल आपके ये दोनों ही क्या हो गए, कंप्लीटली बुझ गए। फिर दूसरे बेल जार में क्या किया इन्होंने, अब यहाँ पर एक एनिमल भी लिया, तो एक प्लांट लिया मिंट का, एक लिया माउस चूहा, ये चूहा लिया, और एक कैंडल लिया, ये कैंडल लिया। तो कैंडल आपको पता है कि जैसे ये CO2 को रिलीज करेगी बेटा, तो CO2 को कौन एब्जॉर्ब करेगा, प्लांट। प्लांट जब रेस्पिरेशन करेगा तो क्या निकालेगा, O2। तो O2 को कौन ग्रहण करेगा, माउस, चूहा। और फिर आप जानते हो ये क्या रिलीज करेगा, CO2। तो जो भी CO2 release कर रहे हो उसको कौन एक्सेप्ट कर रहा है, प्लांट। तो ये जो आपका एक्सपेरिमेंट था वो किसका था, बताओ जल्दी से, प्रिस्टले का। किसका था, प्रिस्टले का। तो ये किसने बताया था, प्रिस्टले ने बताया था। ठीक है बेटा। 40, Who provide the evidence that glucose is formed during photosynthesis and is then stored in the form the starch? देखो भाई, कौन सी ये बात प्रमाण करता है कि ग्लूकोज प्रकाश संश्लेषण के दौरान बनता है और स्टार्च के रूप में संचित हो जाता है? तो ये बात किसने बताई थी, सेक साहब ने, वॉन जूलियस सेक। ये कहानी सेक साहब ने बताई थी जो एनसीईआरटी में दे रखा है। 41, which metal ion is the constitute of the chlorophyll? आप जानते हो बेटा क्लोरोफिल के लिए मेनली कौन सा आयन है, मैग्नीशियम। तो मैग्नीशियम आयन वेरी इंपॉर्टेंट होता है क्लोरोफिल के लिए, ठीक है ना, क्योंकि ये मैग्नीशियम जानते हो सेंटर में होता है जो रिक्वायरमेंट होता है। क्वेश्चन नंबर है 42, photosynthesis in a green plant, how many quanta are need for the production of one molecule? Simple सी बात है, कोई भी प्रोसेस के अंदर अगर मान लीजिए यहाँ पर ये CO2 और H2O, यहां से आप जान रहे हो ग्लूकोज बनता है और साथ में O2 निकलती है, तो ये जो O2 यहाँ रिलीज हो रही है, तो एक मोल के लिए O2 release होने के लिए कितने क्वांटम की रिक्वायरमेंट होती है, 8। तो ध्यान रखना 8 क्वांटम की रिक्वायरमेंट होती है, इसलिए ध्यान रखें इस बात को बेटा। 43, which light range the least effect in the photosynthesis? क्योंकि आप जानते हो बेटा सबसे कम परास की जो लाइट होती है वो कौन सी होती है, जो फोटोसिंथेसिस में यूज में आती है, वो ग्रीन। कौन सी आती है, ग्रीन। जैसे अपन देखते हैं विबग्योर, ठीक है ना। तो अपन देखते हैं इधर से इधर वेवलेंथ बढ़ता है नहीं बढ़ता है, तो यहाँ पर वेवलेंथ बढ़ा है, इसका मतलब देखो यहाँ पर देखो ये ग्रीन आ गया बिटवीन। और दूसरी बात अपन जानते हैं कि बेटा प्लांट जो सबसे कम से कम पिगमेंट को एब्जॉर्ब करते हैं वो ग्रीन पिगमेंट को एब्जॉर्ब करते हैं, क्योंकि वो ज्यादा से ज्यादा रिफ्लेक्ट करते हैं इस चीज को, ठीक है ना बेटा। तो इसलिए एब्जॉर्ब कम से कम ग्रीन में करेंगे, ठीक है। इसके बाद आता है question number 44, which colour of light is most absorb by chlorophyll A. हाँ भाई, क्लोरोफिल ए के द्वारा प्रकाश किस रंग का सर्वाधिक अवशोषण करता है? एक्शन स्पेक्ट्रम में देखा होगा बेटा आपने, तो एक्शन स्पेक्ट्रम में आपने इस प्रकार से देखा होगा, यूँ देखो याद आ रहा हो तो इस प्रकार से आपको एनसीईआरटी में दे रखा है, इस प्रकार से दे रखा है, है ना। तो अपन जानते हो बेटा क्लोरोफिल जो ए होता है, अब क्लोरोफिल आप जानते हो बेटा इधर एक तो ये होता है विबग्योर, तो ये वी आई और ये इधर गया आर, तो ये रेड रेड वाला हो गया, ये वायलेट वाला हो गया। इसका मतलब है एक तो किसमें कर रहा है ये वायलेट के अंदर, ब्लू के अंदर, क्योंकि सबसे ज्यादा देखो मैक्सिमम यहाँ पर हो रहा है, और इधर भी मैक्सिमम कहाँ पर हो रहा है, रेड के अंदर हो रहा है, बाकी बीच में नहीं हो रहा। तो इसलिए कौन सा हो जाएगा मेनली ध्यान रखो, blue light, green light, purple light, red light. तो मैक्सिमम ज्यादा से ज्यादा कौन सा होगा बेटा आपके मैक्सिमम, नीला प्रकाश, ब्लू लाइट के अंदर सर्वाधिक क्लोरोफिल ए क्या करता है, एब्जॉर्बम स्पेक्ट्रम करता है। तो ये इसके अंदर प्रेजेंट फर्स्ट, ये सेकंड, ये। 44, After experimenting on violet and green sulfur bacteria, which scientist told that the O2 come out in photosynthesis? बैंगनी और हरे सल्फर जीवाणु प्रयोग करने के बाद किस वैज्ञानिक ने बताया कि प्रकाश संश्लेषण में निकली O2 जल से आती है? भाई ये तो बॉन नील ने बताया, क्योंकि बॉन नील ने बेटा इन बैक्टीरिया पर एक्सपेरिमेंट किया था। याद करो H two A plus C O two, तो यहाँ पर आप जानते हो सी एच टू ओ बना था, ये तो भोजन बना था, साथ में इन्होंने क्या है ए रिलीज हुई थी। तो ए रिलीज का मतलब है यहाँ पर मान लीजिए इन्होंने सल्फर लिया तो सल्फर रिलीज हुई, मान लीजिए यहाँ पर ऑक्सीजन लिया तो ऑक्सीजन रिलीज हुई। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ से ऑक्सीजन रिलीज हुई। तो ये बात किसने बताई थी बेटा, बॉन नील साहब ने बताई थी। 46, splitting of water is associated with, जल का विघटन किससे संबंधित है? अपन को पता ही है जल का विघटन कहाँ होता है। <clears throat> प्रकाश तंत्र फर्स्ट में, फोटोसिस्टम फर्स्ट नहीं होगा, ल्यूमेन ऑफ द थाइलाकोइड नहीं होगा, बोथ फोटोसिस्टम सेकंड नहीं होगा, inner surface of thylakoid membrane. Simple सी बात है, ये मैंने आपको पहले भी बताया था कि थाइलाकोइड मेम्ब्रेन की जो इनर साइड होती है बेटा, यहीं पर एच टू ओ का क्या होता है, फोटोलाइसिस होता है, जिसके कारण ये प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन और ओ टू रिलीज होती है, वो इनर मेम्ब्रेन पर होती है। ठीक है, तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा, fourth answer is the clear.
47, the correct sequence of the flow electron in the light reaction is. तो लाइट रिएक्शन के अंदर कौन सा प्रवाह सही क्रम है? देखो अपन को शुरुआत कहानी होती है पी सिक्स एट्टी नैनोमीटर, तो पिगमेंट सेकंड होता है नहीं होता है। यहां से इलेक्ट्रॉन गया, पी क्यू ने ग्रहण किया बोलो, फिर ये गया अब आपका साइटोक्रोम, साइटोक्रोम से आपको पीसी, पीसी के बाद आप जानते हो फिर आपको इसमें जाएगा फर्स्ट के अंदर जाएगा, और फर्स्ट से कहाँ जाएगा फिर आपका एफडी के अंदर जाएगा। एफडी के पास क्या होते हैं, एन ए डी प्लस होता है। तो देखिए कौन सा सीक्वेंस हो गया, पिगमेंट सेकंड बिल्कुल सेकंड आ गया, साइटोक्रोम साइटोक्रोम के अंदर जा रहा है, पिगमेंट फर्स्ट के अंदर आ रहा है, फर्स्ट में अंदर आ रहा है, और लास्ट में N A D P H plus के अंदर जा रहा है। तो पहला ऑप्शन इज द करेक्ट हो गया। 48, the enzyme that is not found in a C3 plant is. C3 पौधों में नहीं पाए जाने वाला एंजाइम है। C3 पौधे आप जानते हो बेटा नॉर्मली कैसे होते हैं, कैल्विन साइकिल वाले होते हैं। तो आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज बोलो होगा, पीपी कार्बोक्सिलेज नहीं होगा, क्योंकि पीपी कार्बोक्सिलेज किसमें होता है, C4 cycle में होता है। किसमें होता है, C4 प्लांटों के अंदर होता है। ये भी होगा और ये भी होगा, तो आंसर कौन सा हो जाएगा, सेकंड इज द करेक्ट हो जाएगा। 49, the reaction that the responsible for the primary fixation of CO2 is catalyzed by. इसका मतलब है वह अपक्रिया जो कि CO2 के प्राथमिक स्थिरीकरण के लिए उत्तरदायी होती है, किसके द्वारा उत्प्रेरित होती है? भाई देखो कौन सा एंजाइम यूज में आता है, <coughs> आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज, पीपी कार्बोक्सिलेज, बिल्कुल ये भी सही है, ये भी सही है, आरयूबीपी कार्बोक्सिलेज एंड पीपी बिल्कुल, तो ये डबल राइट हो गया। पीजीए सिंथेसिस नहीं होगा, इसका मतलब है कि आपके दोनों यूज में ले सकते हैं, क्योंकि अपन जानते हैं बेटा एक तो आरयूबीपी प्लस CO2, दूसरा होता है पीईपी प्लस CO2, तो दोनों के यहाँ, यहाँ पर कार्बोक्सिलिकेशन प्रोसेस हो रहा है कि नहीं हो रहा है? इसका मतलब है आरयूबीपी भी कार्बोक्सिलेज हो रहा है और पीईपी भी कार्बोक्सिलेज हो रहा है, तो इसलिए answer is the third clear हो जाएगा। ठीक है बेटा, इसके बाद आता है अगला 50, When CO2 is composed with PEP, the first stable product synthesis is. जब CO2 PEP के साथ मिलता है तो पहला स्थायी उत्पाद संश्लेषण होता है। भाई देखो ये PEP है, ठीक है, और जब ये CO2 के साथ मिलता है तो प्र-, प्रथम उत्पाद कौन सा बनता है, 4 कार्बन वाला बनता है, और उस 4 कार्बन को क्या कहते हैं, O A A oxalic acidic acid. तो कौन सा आंसर हो जाएगा बेटा, fourth answer is the clear हो जाएगा।
ठीक है बेटा, तो अभी इसके बाद है question number 51, for photosynthesis law of limiting factor was use by. भाई लिमिटिंग फैक्टर का यूज किसने किया था? सिंपल सी बात है, एक ही साइंटिस्ट था, ब्लैकमैन। किसने किया था? ब्लैकमैन। मतलब जो जिसकी क्वांटिटी सबसे मिनिमाइज होती है वही क्या होता है? लिमिटिंग फैक्टर होता है। जैसे नॉर्मल अपन जानते हैं CO2। Question number 52, which one of the major limiting factor for photosynthesis. देखो अब क्वेश्चन अगला आ गया बढ़िया वाला कि नॉर्मली जो लिमिटिंग फैक्टर के फॉर्म में रहता है वो कौन सा होता है? वो होता है CO2, क्योंकि CO2 की क्वांटिटी आप जानते हो कितनी होती है बेटा, सबसे कम होती है एनवायरमेंटल के अंदर, तो हमेशा CO2 क्या होता है, एक लिमिटिंग फैक्टर का काम करता है। 53, photo respiration is favour by. देखो फोटो रेस्पिरेशन किसकी प्रेजेंसी में हो रहा है? High O2 concentration and low CO2 concentration. बिल्कुल यही फोटो रेस्पिरेशन है, क्योंकि फोटो रेस्पिरेशन में रुबिस्को एंजाइम आप जानते हो, रुबिस्को जब किससे क्रिया करता है, O2 से क्रिया कर लेता है, तो इसी प्रोसेस को बोलते हैं फोटो रेस्पिरेशन। और जब O2 की कंसंट्रेशन हाई होती है तभी ये प्रोसेस होती है, इसलिए पहला ऑप्शन is the right. ठीक है, और तो कोई लग नहीं रहा, सारे लो लाइट एंड लो, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। 54, इन C4 cycle या C4 plant large number of chloroplast are found in. C4 पौधों में अधिक संख्या में क्लोरोप्लास्ट कहाँ पाए जाते हैं? बेटा आपको पता है क्रेंज एनाटॉमी, C4 के अंदर क्या पाई जाती है? क्रेंज एनाटॉमी। और क्रेंज एनाटॉमी के अंदर आप जानते हो मेसोफिल सेल और बंडल सी सेल, तो दोनों में काफी डिफरेंट होता है नहीं होता है। तो मेनली आपके लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट जो होते हैं वो बंडल शीथ सेल्स के अंदर होते हैं। कहाँ होते हैं? बंडल शीथ सेल्स के अंदर होते हैं। तो इस आंसर इज द कौन सा हो जाएगा? First is the clear. 55, in the leaves of C4 plant malic acid formation. देखो भाई, अगर मान लीजिए C4 plant के अंदर यहाँ पूछा है मैलिक एसिड का फॉर्मेशन, क्योंकि आपको पता है कि ये C4 के अंदर एक तो मीजोफिल और दूसरा बंडल शीथ, तो मीजोफिल के अंदर ध्यान रखो PEP, CO2 से ये क्रिया करता है तो आपको पता है OAA oxalic acidic acid बनाता है, ऑक्जेलो एसिडिक बनाता है, इसमें ये आप जानते हो किसमें कन्वर्ट हो जाता है, मैलिक एसिड के अंदर। तो ये मैलिक एसिड का फॉर्मेशन कहां पर हो रहा है, मीजोफिल सेल्स के अंदर हो रहा है। फिर ये मैलिक एसिड ट्रांसफर होगा किसके अंदर, बंडल सी सेल्स के अंदर। ये बाद में ट्रांसफर होता है, लेकिन बनता कहां पर है ये, मीजोफिल सेल्स के अंदर। तो आंसर इज द कौन सा हो जाएगा, first answer is the correct.
अगला है concentration of CO2 is presence in the atmosphere. देखो एटमॉस्फेयर के अंदर आपको पता है कि CO2 की कंसंट्रेशन क्या होती है, अभी मैंने बताया था, क्योंकि CO2 is the limiting factor. क्यों है? पॉइंट जीरो तीन परसेंट होती है। कहीं कहीं आपको पॉइंट जीरो चार भी मिल जाएगा, बट आपका ये ऑप्शन आपको दे रखा है पॉइंट जीरो तीन परसेंट, बाकी और किसी का नहीं है, तो इसलिए आपका आंसर is the fourth. बेटा ध्यान रखना, ये एनसीईआरटी के अंदर मेंशन किया हुआ है और ये क्वेश्चन आता भी है। 57, At about what percentage of the full sunlight does light saturate occur the photosynthesis? प्रकाश संश्लेषण में प्रकाश संतृप्ति पूर्ण सूर्य के प्रकाश के लगभग कितने प्रतिशत होगा? बेटा अपन जानते थे कि 50% से कम सनलाइट जब अपन के अर्थ पर गिरता है तो केवल अपन का जो प्लांट कैप्चर करते हैं 2 से 10% ही कैप्चर कर पाते हैं, तो 10% एक सैचुरेशन पॉइंट होता है इसका, इससे ज्यादा नहीं होगा, इसलिए answer is the first clear correct होगा। 58, in a C three path which of the following molecule combined with carbon dioxide. इसका मतलब है सी थ्री चक्र में निम्नलिखित कौन सा अणु कार्बन डाइऑक्साइड के साथ संयोग करता है? अब देखो सी थ्री, सी थ्री का मतलब मान लो जाता है बेटा कि एक तो होता है कौन सा, आर यू बी पी, तो ये सी ओ टू से क्रिया करके क्या बनाता है, पी जी ए। बनाया नहीं बनाया? इसका मतलब है पीजीए का फॉर्मेशन कंप्लीटली हुआ यहाँ पर। तो सी थ्री साइकिल के अंदर सी ओ टू जो होता है वो किसके साथ करेगा, चलिए बताओ, राइबुलोज बिसफॉस्फेट, तो आर यू बी पी के साथ क्या करेगा बेटा, कंप्लीटली संयोग करेगा। 59, visible part of electromagnetic spectrum consist of radiation having a wavelength in the range of. विद्युत चुंबकीय वर्णक्रम के 10 प्रकार सीमा, सीमा आप जानते हो बेटा आपके विबग्योर जिसको बोलते हैं, और ये विबग्योर आप जानते हो बेटा कहाँ से कहाँ शुरू होता है, ये, ये 3900 से लेकर 7600 तक होता है। तो ये एंगस्ट्रॉन्ग में है, किसमें है ये, एंगस्ट्रॉन्ग में। अगर नैनोमीटर में निकालोगे तो कितना आएगा, 390 से 760 नैनोमीटर। तो ध्यान रखना बेटा ये विजिबल स्पेक्ट्रम है, क्या है ये, विजिबल, जिसे अपन रोम्बो या इंद्रधनुष में क्लियर देख सकते हैं। तो ये कौन सा आंसर हो जाएगा बेटा, तीसरा answer is the clear. 60, who use prism, green alga, Cladophora and aerobic bacteria and plotted and the first action spectrum for photosynthesis. भाई ये आपका एक्सपेरिमेंट किया हुआ है, आपको पता है, ये दे रखा है। तो ये आपको पता है कौन सा प्लांट लिया गया था, क्लेडोफोरा लिया गया था, ठीक है, प्रिज्म के द्वारा। यहाँ पर जो, जो भी यहाँ पर प्रिज्म, जैसे एक सनलाइट लिया, सनलाइट मतलब व्हाइट लाइट होता है। अब जैसे ही स्पेक्ट्रम होता है तो ये क्या करेगा बेटा, इसको 7 रंगों में अलग-अलग इस प्रकार से कर देगा, जिसको विबग्योर कहते हैं। और फिर इन्होंने देखा था भाई किस स्पेक्ट्रम में कौन सा कौन सा सबसे ज्यादा फोटोसिंथेसिस होता है, भाई बी वायलेट में हो रहा है या रेड में हो रहा है। तो इस प्रकार से इन्होंने बेटा ये सामने एक एक्सपेरिमेंट किया। तो वो किसने किया बताओ? एंजलमैन। किसने किया? एंगलमैन ने किया था, ध्यान रखना, ठीक है। तो आंसर कौन सा जाएगा? फोर्थ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 61, photosynthetic pigment such as chlorophyll A, chlorophyll B and xanthophyll and carotene can be separated by which of the following technique? तो अभी बताया था बेटा पेपर क्रोमेटोग्राफी। यस बेटा। इसके बाद है question number 62, Kranz anatomy is not exhibited by which of the following plants? भाई क्रेंज एनाटॉमी किसमें नहीं पाई जाती है? बिल्कुल मक्के में पाई जाती है, सोरगम ज्वार बोलते हैं, शुगर केन में पाई जाती है, बट सनफ्लावर में नहीं होती, क्योंकि Kranz anatomy is the C four plant. Yes बेटा। 63, which of the following proteins is the most abundant on earth? आप जानते हो बेटा प्रोटीन सबसे ज्यादा आप जानते हैं पूरे बायोस्फीयर में जो होगी वो कौन सा होगा? रुबिस्को। क्या होता है? रुबिस्को होता है। Question number 64, when temperature is the increase from minimum to optimum rate of photosynthesis double for every rise in temperature. अपन जानते बेटा आपने फोटोसिंथेसिस फैक्टर पढ़े होंगे, फैक्टर के अंदर मेनली आप जानते हो कि वहां पर जहां पर टेम्परेचर होता है, अगर टेम्परेचर 10 सेंटीग्रेड डबल हो जाए तो इसी को क्या करता है बेटा, ये फोटोसिंथेसिस रेट को डबल कर देगा। अगर आपने 10 सेंटीग्रेड एकदम कम कर दिया तो फोटोसिंथेसिस रेट क्या हो जाएगी, आधी हो जाएगी। तो इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, 10 centigrade is the clear. 65, which of the following pigment is yellow colour in chromatogram? Chromatogram में येलो कलर कौन शो करता है? जेंथोफिल। कौन कर रहा है बेटा? जेंथोफिल कर रहा है, क्योंकि आप जानते हो क्लोरोफिल ए और बी ग्रीन कलर करते हैं, कैरोटीन रेड करता है या येलो ऑरेंज करता है, बट जेंथोफिल कैसे कर रहा है बेटा आपके? <clears throat> पीला रंग अर्थात येलो कलर करता है। 66, C four plant are adapted. C four plant आप जानते हो बेटा किस प्रकार से एडेप्ट होते हैं, जहां पर हाई लाइट इंटेंसिटी हो, तो हाई लाइट इंटेंसिटी का मतलब है हॉट एंड ड्राई क्लाइमेट होगा। तो first answer is the clear, ज्यादा सही है। 67, enzyme necessary for photophosphorylation occur in, भाई अप्रकाशिक फास्फोरिलीकरण के लिए आवश्यक एंजाइम होते हैं। तो प्रकाशिक लाइट रिएक्शन हो रहा है, अब लाइट रिएक्शन हो रहा है आप जानते हो तो आप प्रोसेस होती है तो वो क्लोरोप्लास्ट में होगी, बोलो, क्योंकि अगर ऑक्सीडेटिव होता तो वो किसमें होती, माइटोकॉन्ड्रिया में होती, बट ये कह रहा है फोटोफॉस्फोराइलेशन, इसका मतलब है क्लोरोप्लास्ट के अंदर प्रेजेंट होगा। तो answer is the first is clear. 68, read the following reaction. हाँ भाई पढ़ो, रिएक्शन क्या कहती है। H two S C O two two S ये बना, तो ये बनने के बाद कौन से जीवों में पाई जाती है। अब बताओ कि यहाँ पर O2 release हुई नहीं हुई, इसका मतलब है O2 release नहीं हुई तो वो कौन से टाइप के होंगे, वो ग्रीन सल्फर बैक्टीरिया होंगे। तो इसी कारण क्या होता है, क्योंकि इनके अंदर O2 कभी रिलीज नहीं होती है, बाकी साइनोबैक्टीरिया में होती है, यूलोथ्रिक्स में आपके होती है, क्लोरेला में होती है, बट ये आपके जो रिएक्शन होता है ये किसने बात बताई थी, बॉन नील ने बताई थी, याद करो। तो यहाँ पर O2 release नहीं हुई, वो कौन से बैक्टीरिया के अंदर, इनके अंदर नहीं हुई। अगला क्वेश्चन है, organism that does not evolve O2 during photosynthesis. अभी मैंने जो जस्ट आपको क्वेश्चन दिया था उसका देखो मेन मीनिंग आ गया। प्रकाश संश्लेषण द्वारा कौन सा सूक्ष्मजीव ऑक्सीजन का नहीं करता, इसका दूसरा एग्जाम्पल कौन सा आ गया, पर्पल सल्फर बैक्टीरिया। क्योंकि बेटा ध्यान रखना ग्रीन और पर्पल सल्फर बैक्टीरिया जो ऐसे होते हैं जो O2 release नहीं करते हैं, ठीक है ना बेटा, तो इसको ध्यान रखना है। 670, the main site for dark reaction of photosynthesis is, प्रकाश संश्लेषण की अंधकार अपक्रिया का मुख्य स्थल। आहा कितना क्वेश्चन अच्छा है, क्योंकि आप जानते हो बेटा लाइट रिएक्शन होती है ग्रेना पर और डार्क रिएक्शन होती है स्ट्रोमा में, तो कौन सा आंसर हो जाएगा, stroma is the clear. Question number 71, which plant photo respiration does not occur. Photo respiration कहाँ नहीं पाया जाता आपको पता है, सी फोर पौधों में, सी फोर प्लांट्सों के अंदर नहीं होता है, क्योंकि सी थ्री के अंदर प्रेजेंट होता है बट सी फोर के अंदर नहीं होता है। 72, tropical plant like sugar cane show high efficiency of CO2 fixation because of, भाई गन्ने जैसे उष्णकटिबंधीय पौधे CO2 स्थिरीकरण उच्च दक्षता दिखाते हैं, क्यों? क्योंकि आप जानते हो ये कौन सा साइकिल होता है, हैच स्लैक साइकिल। तो सी फोर को किस नाम से जानते हैं, हैच स्लैक साइकिल, क्योंकि हैच स्लैक साइकिल की डिस्कवरी हैच स्लैक एक साइंटिस्ट ने की थी, इसलिए नाम दे दिया हैच स्लैक साइकिल। तो आंसर कौन सा चला जाएगा, second is the correct. 73, number of ATP molecule required for the regeneration phase of RUBP during synthesis of one glucose molecule.
एक ग्लूकोज के अणु के संश्लेषण दौरान आरयूबीपी के पुनर्जनन के चरण के लिए आवश्यक एटीपी की संख्या कितनी होगी? भाई आपको पता ही है बेटा, एक तो आपके जानते हो रिडक्शन में कितने रिक्वायरमेंट होती है, 12 एटीपी, ठीक है। रीजनरेशन में कितने होती है, 6 एटीपी, तभी तो टोटल मिला के कितने एटीपी होते हैं, 18 एटीपी। इसका मतलब है कि यहाँ पर मेनली रीजनरेशन के अंदर कितने हो रहे हैं, ये रीजनरेशन में हो रहे हैं। तो रीजनरेशन में ध्यान रखना कितने एटीपी रिक्वायरमेंट तो 6 हो रहे हैं, ये किसमें हो रहे हैं, रिडक्शन में हो रहे हैं। तो यहाँ पर पूछा क्या है, रीजनरेशन पूछा है, इसका मतलब है 6 ATP is the correct answer. 74 the first step the photosynthesis is, भाई फोटोसिंथेसिस में क्या होता है फर्स्ट स्टेप के अंदर, 3 कार्बन परमाणु से जुड़ने से ग्लूकोज बनता है क्या? डायरेक्टली तो नहीं बनता है, आपको पता है, क्योंकि लाइट रिएक्शन होती है पहले, उसके बाद डार्क रिएक्शन होती है, इसलिए तो करेक्ट हो, अनकरेक्ट हो गया। Formation of ATP directly ATP नहीं बनेगा, आयनाइजेशन ऑफ वाटर का नहीं होगा। अब देखो excitement of the electron of chlorophyll A by photon light, बिल्कुल सही है, जैसे ही फोटोन गिरेगा क्लोरोफिल का मॉलिक्यूल एक्साइटिंग होगा। तो सबसे पहली प्रोसेस कौन सी होगी, ये होगी। तो fourth answer is the correct. 75 which और raw material use during photosynthesis. Simple सी बात है, आप भी पता है कि यहाँ पर फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होगी तो क्या लेते हैं, CO2 और H2O, तभी तो खाना पककर तैयार होगा ग्लूकोज के फॉर्म में। तो जब तक ये नहीं लोगे तब तक खाना नहीं बनेगा। तो कौन सा आंसर सही है, fourth answer is the clear. 76 due to the increase the concentration of CO2, अगर CO2 की कंसंट्रेशन रेगुलर अपन बढ़ाते जाए तो निर्मल है प्रकाश संश्लेषण भी इंक्रीज होगा, तो फोटोसिंथेसिस भी इंक्रीज होगा, क्योंकि अपन ने अपना देखा ही है बेटा। तो रेगुलर यहाँ पर इस प्रकार से इंक्रीज होगा। तो एक कंडीशन जब बहुत हाई लाइट कर देंगे तो बात दूसरी है, बट रेगुलर अभी CO2 जैसे जैसे बढ़ाते जाएँगे तो फोटोसिंथेसिस बढ़ता जाएगा। तो ये एक नॉर्मल कंडीशन में रहता है, इसलिए आप लोगों को ध्यान में रखना है पहला। दूसरा और कुछ होता नहीं है, ये भी नहीं होता, ये भी नहीं होता। 77 ऐसी मिलिट्री पावर और एफर्ट टू, ओ ऐसी मिलिट्री पावर, ऐसी मिलिट्री पावर क्या है, एटीपी और एनएडीपी का जनरेशन। तो ये generation of ATP and NADPH2, क्योंकि ये लाइट के अंदर बनते हैं और ये एसिमिलेटरी पावर होते हैं जो रिडक्शन करते हैं किसका, CO2 का, जिससे वो ग्लूकोज फिक्स करते हैं। ठीक है बेटा, तो CO2 fix होकर किसमें बदलता है, ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट होता है, तो वो इनके द्वारा होता है।
78, in which plant, in which plant PGA as the first CO2 fixation product was discovered in photosynthesis of. प्रथम CO2 स्थिरीकरण के उत्पाद के रूप में पीजीए की खोज कौन से प्रकाश संश्लेषी में की गई? कौन सा प्लांट लिया गया था याद करो, ये एनसीईआरटी में क्लियर दे रखा है, एल्गी। तो एल्गी में सबसे पहले बताया था, जैसे एल्गी पे आपको पता है एक एक्सपेरिमेंट भी किया था, कौन सा एल्गी था वो, क्लेडोफोरा, ठीक है ना। तो ये इस प्रकार के एल्गी होते हैं जिनमें सबसे पहले फोटोसिंथेसिस के बारे में बताया था। इसके बाद है अगला question 79, As compared to a C3 plant, how many additional molecule of ATP are needed for net production of one molecule of hexose sugar by C4 plant? C3 पादपों की तुलना में C4 पादपों के द्वारा हेक्सोज शर्करा के एक अणु के शुद्ध उत्पाद के लिए एटीपी अणु की आवश्यकता होगी। बिल्कुल बेटा, C3 plant के लिए अपन को पता है कितने होते हैं, 18 एटीपी प्लस 12 NADPH2 होते नहीं होते हैं। अब मान लीजिए C4 plant है, C4 plant में पता है कि यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा एटीपी की रिक्वायरमेंट होगी, इसका मतलब है कितने होंगे, 12 और एटीपी रिक्वायरमेंट होंगे, तभी तो टोटल मिला के कितने बनेंगे यहाँ पर, 30 एटीपी रिक्वायरमेंट होंगे। तो इसलिए यहाँ पर क्या बचा, 12। तो 12 कहाँ पर है, ये 12। The LSC are made up, LSC का मतलब जानते हो बेटा, light harvesting complex, made up the 100 pigment molecule bond of. तो आप जानते हो ये किससे बॉन्ड होते हैं, इतने प्रोटीन से। कितने से होते हैं, प्रोटीन से होते हैं बेटा। तो आंसर इज द करेक्ट. भी तो क्लियर आपका, आपको पता है एनसीईआरटी में लाइन दे रखी है। 81, during photosynthesis oxygen is evolve from. अब अपन जानते हैं बेटा फोटोसिंथेसिस प्रोसेस होगी और वो ऑक्सीजन के निष्कासन से होगी, इसका मतलब है कि आप जानते हो कहाँ से होगी, तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान ऑक्सीजन का निष्कासन आहा वाटर से होता है, जल से होता है, ये तो सभी जानते हो बेटा आप लोग। 82, which of the following is correct for photosynthesis? प्रकाश संश्लेषण के लिए निम्नलिखित कौन सा सही है? देखो ओनली बायोलॉजिकल ऑक्सीडेशन प्रोसेस नहीं है, फोटोकेमिकल कैटाबॉलिक नहीं है, कैटा नहीं होती, फोटो ऑक्सीडेटिव मेटाबॉलिज्म ये भी नहीं है क्योंकि ये ऑक्सीडेटिव नहीं होती और मेटाबॉलिक नहीं होती, फोटोकेमिकल एनाबॉलिक प्रोसेस, यस ये एनाबॉलिक प्रोसेस होती है, जैसे अपन कहते हैं ना फिजियो कीमो फिजियो है ना प्रोसेस, इस प्रकार से ये फोटो फिजियो कीमो प्रोसेस है।
83, the electron transfer chain of photosynthetic process is. प्रकाश संश्लेषण प्रक्रिया में इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला, आप जानते हो बेटा जब भी ये प्रोसेस होती है इलेक्ट्रॉन परिवहन श्रृंखला, वो कहां पर होती है? थाइलाकोइड मेम्ब्रेन से बॉन्ड होती है ये, ये बॉन्ड, तो इसी पर ये चलती रहती है बेटा, यहां पर चलती रहती है, तो इसलिए bond of the thylakoid membrane, मतलब ये थाइलाकोइड झिल्ली से बंधी हुई श्रृंखला होती है। 84, Calvin cycle is found in, Calvin cycle कहाँ पाया जाता है? सी थ्री पाथवों में, सी फोर पाथवों में, सी टू पाथवों में, सभी फोटोसिंथेटिक प्लांटों में। आप जानते हो सभी जितने भी ऑल फोटोसिंथेटिक प्लांट होते हैं सबके अंदर प्रेजेंट होता है, चाहे सी थ्री हो चाहे सी फोर हो, सब कोई सा भी हो। 85, which one of the following is not a product of the light reaction of photosynthesis? निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रकाश संश्लेषण प्रकाश अपक्रिया का उत्पाद नहीं है? भाई अपन को पता है एटीपी है, एटीपी एनएच टू भी है, एनएडीपीएच टू भी है, ओ टू भी है, लेकिन कौन सा नहीं होगा? एनएडीएच, क्योंकि ये ऑक्सीडाइज है इसलिए गलत हो गया। तो correct answer is the second. 86, choose the incorrect statement regarding earliest experiment on photosynthesis. हाँ भाई क्या कहता है संबंध में इसके बारे में चुनिए। प्रिस्टले ने हरे पादपों की वृद्धि में वायु की आवश्यक भूमिका को बताया, बिल्कुल सही है, क्योंकि इन्होंने बताया था कि जो फोटोसिंथेसिस जो प्लांट होते हैं वही क्या करते हैं बेटा, एयर को शुद्ध करते हैं, प्योर करते हैं। Ingenhousz show that the sunlight essential the plant processes, बिल्कुल सही है। इंजन हाउस ने दिखाया है सूर्य का प्रकाश पादप क्रियाओं के लिए बहुत ही आवश्यक होता है। तीसरा है it is green part of the plant and with release oxygen, सारे के सारे ग्रीन प्लांट आप जानते हो मेनली क्या करते हैं, ऑक्सीजन का रिलीज करते हैं, बिल्कुल सही है, ये भी सही है, ये भी सही है। चौथा देखो, one sex provide evidence the production of carbo carbon dioxide when plant grow. क्या बताया था वॉन सेक ने? ना बताया, क्योंकि आपको पता है कार्बन डाइऑक्साइड से नहीं, आपको पता है ग्लूकोज, या ग्लूकोज आएगा, इसलिए कौन सा गलत हो गया आपका, फोर्थ नंबर का गलत हो गया। 87, which of the following is the present in membrane of the stroma lamellae?
इसका मतलब क्या हुआ बेटा, निम्न से कौन सा स्ट्रोमा लैमेली की झिल्ली में मौजूद होता है? एनएडीपी रिडक्टेज, बोलो स्ट्रोमा लैमेली की बात कर रहा हूं, नहीं होता है। पिगमेंट सेकंड नहीं होता है। वाटर स्प्लिटिंग कॉम्प्लेक्स जल अपघटन जटिल नहीं होता है। कौन सा होता है? केवल एक ही होता है, pigment first. 88, look at the following reaction. देखो भाई क्या कहना चाह रहा है, और ये इसकी प्राथमिक क्रिया में क्या है, कौन सी है ये? सी थ्री की होगी, सी टू की होगी, सी फोर की होगी। क्लियर बात है, फास्फोग्लाइकोलिक अम्ल बन रहा है, इसका मतलब है कि ये एक वेस्टलेस प्रोसेस है। तो वेस्टलेस का मतलब क्या हुआ, सी टू साइकिल की है, तो फोटो रेस्पिरेशन की है, तो फोटो रेस्पिरेशन को क्या बोलते हैं, सी टू साइकिल बोलते हैं। 89, in plant cells synthesis of the ATP by the chemiosmotic occurs in during. पादप कोशिका में रसोपरासरण द्वारा एटीपी संश्लेषण किसके दौरान होता है? भाई एटीपी का संश्लेषण आप जानते हो बेटा, एक तो क्लोरोप्लास्ट में होता है, दूसरा माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। क्लोरोप्लास्ट में क्या बोलते हैं इसको, याद को पता ही है बेटा, इसको बोलते हैं फॉस्फो, फॉस्फो या इसको पूरा नाम है इसका फोटो फॉस्फोराइलेशन, इधर उसको बोलते हैं ऑक्सीडेटिव फॉस्फोराइलेशन। तो इसका मतलब है ये प्रकाश संश्लेषण भी हो रहा है और श्वसन भी हो रहा है। इसका मतलब है फोटोसिंथेसिस प्रोसेस में भी चल रहा है और रेस्पिरेशन के अंदर भी चल रहा है। तो ये दोनों प्रकार का प्रोसेस होता है जहां एटीपी का फॉर्मेशन होता है, फॉस्फोराइलेशन होता है। 19, ATP and NADPH2 produce during photosynthesis are used in which of the following reaction? प्रकाश संश्लेषण के दौरान उत्पन्न एटीपी और NADPH2 उपयोग निम्नलिखित किस क्रिया में होता है? सिंपल सी बात है, बायोसिंथेसिस फेज, जिसको अपन क्या कहते हैं, डार्क रिएक्शन। तो जब भी आगे ये ग्लूकोज बनाता है तो कौन सा आंसर हो जाएगा, second. 91, what is the primary acceptor of CO2 in dark reaction? Dark reaction बताओ भाई कौन है CO2 का ग्राही? भाई कीटो शुगर है। कौन सा है? कीटो शुगर, जो अपन जानते हो क्या नाम बोलते हैं इसको, आर यू बी पी, याद करो। तो ये कीटो शुगर आ जाएगा बेटा। 92, the following process occur during photosynthesis, reduction of CO2। देखते हैं क्या क्या है। तो प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रक्रिया होती है, ये सारी प्रक्रिया हो रही है। क्वेश्चन पूछा है which one of the following combination is correct the light phase. तो लाइट फेज की अवस्था देखनी है। तो लाइट फेज में आपको पता है कि कौन कौन सा होता है, <clears throat> जल का अपघटन होगा, ऑक्सीजन का निष्कासन होगा <clears throat> और एटीपी का निर्माण होगा। तो second fourth fifth, second fourth और फिफ्थ, तो ये second answer is the correct हो जाएगा। ठीक है बेटा।
93, the first product of CO2 fixation. CO2 fixation में फर्स्ट प्रोडक्ट आप जानते हो तीन कार्बन वाला होता है, तीन कार्बन वाला जिसको PGA normally बोलते हैं बेटा, ठीक है। Which of the following statement is incorrect? Incorrect क्या है देखो भाई, Rubisco is bifunctional enzyme, सही है। In C4 plant and site of Rubisco activity the mesophyll cell, C4 पौधों में रूबिस्को गतिविधि स्थल मेसोफिल कोशिकाओं में होती है, ये गलत हो गया क्योंकि बंडल सी सेल्स के अंदर होती है। Substrate of molecule rubisco activity 5 carbon बिल्कुल होता है। Rubisco is the most evident abundant protein on earth, ये भी सही है। तो कौन सा गलत हो गया? सेकंड आंसर गलत हो गया। 95, where exactly the PEP cage found in? PEP cage कहाँ प्रेजेंट होता है? ओनली मेसोफिल सेल्स के अंदर, बंडल सी सेल्स के अंदर, बहुत दोनों के अंदर, पैसे सेल के अंदर, क्योंकि पेप केज आप जानते हो मिला ओनली सी फोर के अंदर होता है। और सी फोर कहाँ पर होता है? बंडल सी सेल्स के अंदर होता है, क्योंकि जब तो ये पीईपी किससे क्रिया करता है? CO2 से, तो ओ ए ए, तो यहाँ पर जो एंजाइम आता है पेप केज, क्या आता है? पेप केज, तो कहाँ होगा? बंडल सी सेल्स के अंदर होगा, ठीक है। Question number 96, the first carbon dioxide fixation product of C4 plant is. C4 पौधों का प्रथम कार्बन डाइऑक्साइड स्थिरीकरण प्राप्त होता है, क्योंकि C4 पौधे हैं और C4 पौधों में आप जानते हो बेटा प्रथम उत्पाद जो बनता है प्रोडक्ट वो बनता है ऑक्जेलो एसिडिक एसिड। तो कौन सा क्वेश्चन हो जाएगा? Answer is the first is the correct. 97, what is the incorrect about the bundle sheath cells? अब बंडल सी सेल्स के अंदर देखो क्या इनकरेक्ट है, क्या गलत है। बहुपरतीय होता है, सही है, मल्टी लेयर्ड होता है, लार्ज नंबर ऑफ क्लोरोप्लास्ट बिल्कुल होते हैं, इंटरसेलुलर स्पेस प्रेजेंट नहीं होते हैं, थिक वॉल होती है। तो आंसर कौन सा हो जाएगा? Third answer is the clear. 98, which pair is wrong? कौन सा रॉन्ग होता है भाई? देखो यहाँ पर सी थ्री प्लांट मेज में नहीं होता क्योंकि ये वीट और राइस के अंदर होता है, जबकि सी फोर होता है मेज के अंदर। सी फोर क्रेंज एनाटॉमी बिल्कुल सही है, केल्विन साइकिल बिल्कुल सही है, हेसलेक साइकिल बिल्कुल सही है। कौन सा आंसर हो गया? फर्स्ट is. अगला है 99, which is the isotope that have been used in the study? बेटा प्रकाश संश्लेषण में, फोटोसिंथेसिस में आपको पता है दो आइसोटोप का यहाँ पर यूज किया गया था, वो कौन कौन से है? कार तो 14, कार्बन 14 और ऑक्सीजन 18, तो दोनों आइसोटोप का यूज किया गया था, याद करो। तो ये तो वाटर के लिए किया गया था और ये ग्लूकोज के लिए किया गया था, याद आ रहा है? CO2 से यहाँ पर C six H twelve O six, तो ये 14 से किया था। वाटर एच टू ओ से ओ टू निकाला था, तो यहाँ पर इसको 18 किया तो 18 आया यहाँ पर, तो ये दोनों आइसोटोप का यूज किया गया।
और लास्ट क्वेश्चन है आपका, which of the following statement is correct. क्या करेक्ट है बताओ। Photo respiration is useful process, बिल्कुल सही है क्योंकि इसका कोई मतलब नहीं है। C four plant are more efficient than C three plant, क्योंकि आपको पता है प्रकाश शोषण एक लाभदायक क्रिया है, नहीं गलत हो गया ये, क्योंकि ये लाभदायक क्रिया नहीं है, ये बेस्ट फुल प्रोसेस है, इसका कोई मतलब नहीं है। C four plant are more efficient than C three plant, बिल्कुल सही है क्योंकि सी फोर प्लांट ज्यादा मोर एफिशिएंट होते हैं किसकी तुलना में, सी थ्री प्लांटों की में। C four plant are less efficient than C three, नहीं ये नहीं होगा। Photo respiration is the absent in C three plant but represent in C four plant, क्योंकि प्रकाशीय श्वसन सी थ्री पादपों में अनुपस्थित होता है, जबकि आप जानते हो इसके अंदर प्रेजेंट होता है, और जबकि सी फोर पादपों में उपस्थित होता है। इसका मतलब क्या हुआ, इनमें से कथन कौन सा चुनना है, सही चुनना है, तो सही तो क्योंकि ये भी गलत हो गया, ठीक है ना बेटा, ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया, तो सही कौन सा है, दूसरा। तो second answer is the right है, क्योंकि सी फोर प्लांट मोर एफिशिएंट होते हैं। तो बेटा इसी के साथ आपके हंड्रेड क्वेश्चन ये Bio-Chem डीटीएस के कंप्लीट हुए, और बेटा आशा है कि तुम लोगों ने पेपर अच्छा किया होगा। और ये आपका जो टेस्ट है वो है ट्वेल्व नंबर का, 25 मार्च का, ठीक है बेटा, तो इसको ध्यान रखें। ओके बेटा, Best of luck.
Hello students, मैं Dayal Chaudhary, team CLC team chemistry. आज Bio-Chem बारहवां पेपर आपने दिया होगा और पेपर आपका बहुत शानदार गया होगा। आपने पूरा एनसीईआरटी बेस्ड सिस्टम रखा है, इसमें एनसीईआरटी से रिलेटेड है सारे क्वेश्चन, और कोशिश ये की कि एंटायर चैप्टर इसके अंदर कवर हो जाए। तो आइए डिस्कस करते हैं। First question, incorrect statement for H two O two is. H two O two के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट अपने को यहाँ पे आइडेंटिफाई करना है। Decomposition of H two O two, H two O two is a disproportionation action reaction. तो देखिए यहाँ पर इसकी बात करें अपन, ये आपका एच टू ओ टू है, तो ये चला गया किसमें, एच टू ओ में, और ओ टू में टूटेगा, राइट, ऐसे ही डिकम्पोज होगा ये। तो यहाँ पे देखा जाए तो पेरोक्साइड है ये, तो oxygen minus one oxidation state में है, यहाँ पे ऑक्सीजन जीरो में गई तो इसका ऑक्सीडेशन हो गया, यहाँ माइनस टू में गई इसका रिडक्शन हो गया, तो डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन है, जबकि अपने को इनकरेक्ट देखना है। Aqueous solution of H two O two is weakly acidic, बिल्कुल सही बात है, एच टू ओ टू का वीकली एसिडिक सॉल्यूशन होगा। Bleaching action of H two O two is due to its reducing nature, ये कह रहा है कि एच टू ओ टू का ब्लीचिंग एक्शन रिड्यूसिंग नेचर से है, तो देख लेते हैं एच टू ओ में गया और ये नेसेंट ऑक्सीजन, नवजात ऑक्सीजन यहां से निकलेगी, और जब इस पर कोई कलर कम सब्सटेंस आता है तो वो कैसा होता है, कलर लेस। ये तो ब्लीचिंग एक्शन है, किस वजह से हुआ, बाई ऑक्सीडेशन।
ये किस वजह से हो रहा है? बाई ऑक्सीडेशन। तो ये कह रहा है जबकि रिडक्शन से, तो ये वाला आपका इनकरेक्ट हो गया। नेक्स्ट बात करें, H two O two is use in refreshing old lead paint painting PBS black convert into PbSO four white. ये कह रहा है कि ओल्ड लेड पेंट जो है एच टू एस पुराने लेड चित्रों के काले धब्बे हटाने के लिए, क्योंकि आप इसमें ये याद रखें जो पीबीएस होता है, इसमें देखें ये आंसर हो ही गया था अपना, ये देखें पीबीएस होता है, एच टू ओ टू इससे रिएक्शन करता है, ये आपका कौन से कलर का होता है? ब्लैक, और ये आपका चला जाता है किसमें? PbSO four plus H two O, तो ये किसमें चला गया? व्हाइट, ये व्हाइट में चला जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट अपन बात करते हैं सेकंड क्वेश्चन पे चले। In which property listed below hydrogen does not resemble alkali metal. Hydrogen के नीचे संबंधित गुणों में कौन सा क्षार धातुओं के समान नहीं है? तो देखो टेंडेंसी टू फॉर्म केटाइन, तो देखो जैसे एल्कलाई मेटल क्या बनाती है रे? केटाइन बनाती है Na plus electron release करके, तो वैसे ही हाइड्रोजन भी इलेक्ट्रॉन रिलीज करके केटाइन बना सकती है। ऑक्साइड की नेचर, हाँ तो इसमें रिजेंबल नहीं है, क्यों? इनके जो ऑक्साइड होते हैं जैसे Na2 हो गया, तो ये नेचर में कैसे होते हैं? बेसिक। क्यों बेसिक क्यों होंगे? आप इसकी H2O से रिएक्शन करवाओ तो क्या बनेगा? सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा ना, जो कि बेस है। जबकि आप देखा जाए हाइड्रोजन का ऑक्साइड कौन होता है? H2O, जिसको या तो न्यूट्रल मान लो या एम्फोटेरिक H plus भी है, इसमें OH माइनस भी है, या देखा जाए तो ये न्यूट्रल है आपका, तो इससे तो मैच कर ही नहीं रहा ना, तो ऑक्साइड ऑफ नेचर में ही डिफरेंट। इधर देखा जाए कॉम्बिनेशन विद हेलोजन, तो H2O को तो न्यूट्रल माना जाता है वैसे, ये याद रखना, ठीक है। कॉम्बिनेशन विद हेलोजन, हेलोजन के साथ जैसे बात करूं मैं सोडियम है, सोडियम की हेलोजन के साथ रिएक्शन करवा दें तो सॉल्ट बनाता है NaX, वैसे ही H2 भी HX बन जाएगा, समझ रहे हैं बात को। इसी प्रकार रिड्यूसिंग करेक्टर, तो देखो दोनों ही इलेक्ट्रॉन डोनेट करते हैं, तो दोनों का ऑक्सीडेशन हो रहा है तो दोनों रिड्यूसिंग नेचर के हो सकते हैं, ये बात भी सही है। तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा? सेकंड। नेक्स्ट बात करते हैं, Number of crystal water in gypsum, plaster of Paris and Epsom salt respectively are. तो सबसे पहले जिप्सम की बात करें तो जिप्सम बोले तो कैल्शियम सल्फेट है dot two H two, तो वाटर के मॉलिक्यूल कितने हैं, दो आ गए। फिर पीओपी का मतलब इसको हीट करो, हीट करेंगे तो इसमें से क्या होगा, three by two H two हट जाएगा, तो आपका क्या बन जाएगा, C A S O four dot half H two O, half H two O का मतलब जीरो पॉइंट फाइव, तो दूसरे वाले में आ जाएगा जीरो पॉइंट फाइव। एप्सम सॉल्ट की बात करें तो ये क्या होता है, M G S O four dot seven H two, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, सेवन आ जाएगा। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, टू, जीरो पॉइंट फाइव और सेवन, फर्स्ट आंसर आपका यहाँ पे आ जाएगा। Next, the three isotope of hydrogen differ from one another is. तीन आइसोटोप है, एक तो प्रोटियम या हाइड्रियम बोल दो, दूसरा ड्यूटेरियम बोल दो, तीसरा ट्राइटियम। इसमें देखो प्रोटॉन की बात करें तो एक एक है, एटॉमिक नंबर की बात करें एक एक है, इलेक्ट्रॉन की बात करें एक एक है, नंबर ऑफ न्यूट्रॉन्स की बात करें जीरो वन टू है, और फिर बात करें एटॉमिक मास की तो ये आपका क्या है, वन है, टू है और ये आपका थ्री है। तो मास के अंदर ये डिफरेंस है। न्यूक्लियर चार्ज, न्यूक्लियर चार्ज सबका सेम है, प्रोटॉन की वजह से आएगा। एटॉमिक नंबर सबका सेम है, नंबर ऑफ प्रोटॉन सेम है। फिर न्यूक्लियर मास, न्यूक्लियर मास सबका देखो अलग है। तो आपका आंसर कौन सा आ जाएगा, fourth. Next question, which of the following is not a peroxide. याद रखें पेरोक्साइड बनाना एस ब्लॉक के मेटल्स का करेक्टर, ये पीबीओ2, ये एक नॉर्मल ऑक्साइड है। Next, in which of the following reaction hydrogen act as oxidising agent. तो यहाँ पे देखो कैल्शियम हाइड्राइड बन जाएगा, कैल्शियम हाइड्राइड में इसकी माइनस वन है और इसकी कितनी है प्लस टू, तो ये जीरो से प्लस टू में लेके गया और खुद जीरो से माइनस वन में गया, तो खुद का रिडक्शन हुआ है तो इसका ऑक्सीडेशन कर गया कि नहीं कर गया, तो फर्स्ट ही इसका आंसर आ जाएगा। क्लियर। ऐसे ही आप इसमें देख लेना, एच टू ओ टू की बात करें तो एच टू ओ बन जाएगा, तो यहाँ पे एच टू ओ बन जाएगा, तो इसका तो रिडक्शन किया है इसने, देखो एच टू ओ बना तो खुद प्लस में गया या माइनस टू में गया, तो यहाँ पर तो ये किसका काम कर रहा है, रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर रहा है। यहाँ पे बात करें एच एफ तो इस पर माइनस, इस पे प्लस, यहाँ पे भी ये रिड्यूसिंग एजेंट का काम कर रहा है। यहाँ पे बात करें C U plus H two O, तो ये प्लस टू से इसको जीरो में भेज रहा है, इसके लिए रिड्यूसिंग एजेंट का ही काम कर रहा है। तो ऑक्सीडेशन का काम कहाँ कर रहा है, यहाँ पे ऑक्सीकारक के रूप में। ठीक है, next, when temporary hard water containing, ये अगर इसको आप बॉईल करोगे तो याद रखो आपका मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बनेगा, M G C O three, ये तो पार्शियली सोल्यूबल होता है, लेकिन ये पीपीटी की फॉर्म में ये आएगा, तो आपको क्या करना है, magnesium hydroxide. Next, Which of the following properties of first group metals increases as the atomic number in rising? अगर नीचे जा रहे हैं तो एटॉमिक नंबर बढ़ता है, एटॉमिक नंबर बढ़ने के साथ ये बात करें कौन सी प्रॉपर्टी वो इंक्रीज होगी, तो मेटेलिक करेक्टर। बिल्कुल फर्स्ट एक ही बात कर ले, फर्स्ट एक ही बात कर रहे हैं, नीचे जाने पर साइज बढ़ रही है, साइज बढ़ने का मतलब आयनाइजेशन एनर्जी कम हो रही है, आयनाइजेशन एनर्जी कम होने का मतलब एमसी बोले तो मेटेलिक करेक्टर आपके राइज हो रहे हैं, तो एक तो ये राइज हो जाएंगे। आयनिक रेडी बिल्कुल नीचे साइज बढ़ रही है तो आयनिक भी मेटेलिक दोनों रेडी राइज होती है, ये भी ठीक है। मेल्टिंग पॉइंट नीचे जाने पर साइज बढ़ रही है, साइज बढ़ रही है तो मेटेलिक बॉन्ड स्ट्रेंथ कम हो रही है, क्योंकि याद रखना MBS metallic bond strength वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू साइज चलती है और ये मेल्टिंग पॉइंट रहेगा। तो नीचे जाने पर साइज बढ़ी तो एमबीएस कम हुई, एमबीएस कम होगी तो मेल्टिंग पॉइंट कम होगा, तो ये वाला तो नहीं है। आयनाइजेशन एनर्जी नीचे जाने पर साइज बढ़ रही है तो आयनाइजेशन एनर्जी कम होगी, तो आपका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट सेकंड। तो फर्स्ट सेकंड वाला कौन सा आ गया, सेकंड आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा। नेक्स्ट बात करें, on heating sodium metal in a current of dry ammonia leads to form formation of which gas. ठीक है, सोडियम धातु को शुष्क अमोनिया की धारा में गर्म करने पर कौन सी गैस बनती है, तो एक तो बन जाएगा सोडियम एमाइड और साथ में कौन सी गैस निकलेगी, H2। Sodium की अमोनिया से रिएक्शन करवा दो, एमाइड बन जाएगा और H2 बनेगी, तो गैस पूछिए तो H2 निकल जाएगी। ठीक है, next, which of the following hydroxide maximum soluble in water. याद रखें ऑक्साइड और हाइड्रोक्साइड चाहे फर्स्ट डे का हो चाहे सेकंड डे का हो, नीचे जाने पर इनकी सोल्यूबिलिटी बढ़ती है। क्यों? लैटिस एनर्जी क्या होगी, रैपिडली डिक्रीज होगा, जबकि हाइड्रेशन एनर्जी स्लाइटली डिक्रीज होती है। तो मैक्सिमम तो सबसे नीचे ये स्ट्रॉन्शियम की मैक्सिमम सोल्यूबिलिटी रहेगी। Next, which of the following element common in microcosmic salt, sodium है, फॉस्फेट के साथ सोडियम ही जुड़ा होता है, और ग्लोबुलर सॉल्ट सोडियम सल्फेट बोले तो सोडियम ही इसमें आएगा, तो सोडियम कॉमन है इनमें। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था सीधा एनसीईआरटी से। Next, which of the following element does not form hydride by directly heating. ये लो, इसके आयनाइजेशन एनर्जी ज्यादा होती है, इसके हाइड्राइड भी कोवेलेंट टाइप के बनेंगे, कोवेलेंट टाइप के इसके बनते हैं, लेकिन इसकी टेंडेंसी बहुत कम होती है रिएक्शन करने की, तो बेरिलियम आंसर आ जाएगा। Among the carbonates of alkali metals which one has highest thermal stability. जिनके पास पॉलीएटॉमिक एनायन होती है उनकी जो थर्मल स्टेबिलिटी होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू चलती है साइज और फाई, और फाई क्या होता है, चार्ज अपॉन साइज। तो इनमें साइज जिसका सबसे बड़ा होगा उसकी टीएस सबसे ज्यादा होगी, तो इनमें से रूबिडियम, राइट। सबसे कम स्टेबल तो कौन सा होगा, यहाँ पे देखा जाए ये सेकंड वाले, सेकंड के बाद में आपका ये, फिर ये और फिर ये, सबसे ज्यादा ये हो जाएगा। Done. Next, A solution of sodium is liquid ammonia is blue. इन याद रखें, जैसे ये सोडियम है, इसको लिक्विड अमोनिया में मिला दें अपन, तो क्या होगा, सोडियम होगा, इसके साथ अमोनिया के मॉलिक्यूल्स अटैच हो जाएंगे। सपोज करो एक्स मॉलिक्यूल इसके साथ अटैच हो गए, प्लस प्लस इलेक्ट्रॉन इससे निकला, उसके साथ अमोनिया के सपोज करो वाई मॉलिक्यूल्स अटैच हो गए, या माइनस। तो आपको पूछे कंडक्टर है सॉल्यूशन, तो दोनों फिर ही आए ना, दोनों की वजह से आएगी। लेकिन कलर की बात करें तो अनपेड इलेक्ट्रॉन ये है, अगर बात करें पैरामैग्नेटिक नेचर तो उसके लिए भी रीजन ये है। तो कलर, पैरामैग्नेटिज्म, रिड्यूसिंग, इन तीनों के लिए रेस्पॉन्सिबल अमोनेटेड इलेक्ट्रॉन होता है। तो आपका कौन सा आएगा, the presence of ammoniated electron. Next, which of the following compound is consumed. Raw material पूछा है सॉल्वे प्रोसेस में N A two C O three का। तो एक तो लाइम स्टोन होता है, कैल्शियम कार्बोनेट, एक आपकी अमोनिया होती है, एक आपका ब्राइन होता है। ब्राइन बोले तो aqueous solution of NaCl, that is brine. तो इसमें एक और भी चीज पूछ सकता है, रिसाइकल किसका होता है, तो याद रखो CO2 का और NH3 recycle होता है जो बार बार बनता है, ये भी अच्छा क्वेश्चन बनता है। दूसरा पूछ लेता है इंटरमीडिएट क्या है, तो कैल्शियम क्लोराइड इसका इंटरमीडिएट प्रोडक्ट होता है, sorry by product, sorry by product, शायद उत्पाद की बात कर रहा है। फिर तीसरा पूछ लेता है इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट होता है सोडियम बाइकार्बोनेट। एक पूछ लेता है मेजर प्रोडक्ट या मेन प्रोडक्ट, तो मेजर प्रोडक्ट कौन होता है, सोडियम कार्बोनेट, साथ में बाइकार्बोनेट भी मेजर में भी माना जाता है। क्लियर? तो आपको तो रॉ मटेरियल पूछा था, आपका फर्स्ट आंसर हो जाएगा। Next, which of the following compounds liberate oxygen on heating. देखो इसको हीट करोगे तो Li2O बन जाएगा और CO2 बन जाएगी। इसको हीट करोगे तो लिथियम ऑक्साइड बन जाएगा और H2O बन जाएगी। इसको हीट करेंगे तो लिथियम ऑक्साइड बन जाएगा, NO2 बन जाएगी और O2 gas यहां से लिबरेट हो जाएगी। रेडिश ब्राउन और कलरलेस। ये पैरामैग्नेटिक है, इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन है एक, ये डायमैग्नेटिक है, दोनों पैरामैग्नेटिक, सॉरी ये भी पैरामैग्नेटिक है, पैरामैग्नेटिक। इसके पास MOT से देखो अनपेड इलेक्ट्रॉन दो है और इसके पास अनपेड इलेक्ट्रॉन एक होता है, पैरामैग्नेटिक है। मैं कुछ और बताने जा रहा था, हाँ वो था इनके कलर, ये कलरलेस होती है और ये रेडिश ब्राउन कलर की होती है, बाकी दोनों ही पैरामैग्नेटिक। खैर O2 यहाँ पर लिबरेट हो जाएगी। ये नॉर्मली टेम्परेचर से गर्म करेंगे तो टूटेगा नहीं, ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
When MgCl2 dot six H two, मतलब हाइड्रेटेड फॉर्म है मैग्नीशियम क्लोराइड की। आपको बताइए कोवेलेंट होता है, कोवेलेंट को जब भी हीट करते हैं तो वो ऑक्साइड बना लेता है। क्या बना लेता है? ऑक्साइड। क्यों? ये क्या करेगा? हाइड्रोलाइज हो जाएगा इससे, क्लियर। इससे हाइड्रोलाइज होकर के मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, जो हीट होने पर मैग्नीशियम ऑक्साइड दे देगा। याद रखना, क्रिस्टलाइन वाटर से हाइड्रोलाइज हो जाता है, इस वजह से ये फाइनली क्या बनाता है? Magnesium oxide, right. Next, calcium hydride, ये आपका कैल्शियम हाइड्राइड है। आयनिक हाइड्राइड जितने भी होते हैं वो मॉइस्चर को ऑब्जर्व करते हैं, मतलब ड्राई एजेंट है और रिड्यूसिंग एजेंट भी होते हैं। तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा और H2 बन जाएगा। दो मोल अगर बैलेंस करने आएंगे तो इसके एक मोल से इसकी दो मोल रिलीज होंगी, ये लो। तो क्या बनेगा? कैल्शियम हाइड्रोक्साइड और H2। Next बात करते हैं, Compound having highest melting point. तो देखो लिथियम क्लोराइड हो गया, सोडियम क्लोराइड हो गया, पोटेशियम क्लोराइड हो गया, रुबिडियम क्लोराइड हो गया और सीजियम क्लोराइड हो गया। याद रखें आयनिक का मेल्टिंग पॉइंट ज्यादा होता है किससे? कोवेलेंट से, तो ये तीनों आयनिक है, इनका ज्यादा है चारों का। और आयनिक में भी याद रखना मेल्टिंग पॉइंट आयनिक कंपाउंड के लिए डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू आता है लेटिस एनर्जी, तो इधर जा रहे हैं, साइज बढ़ रही है, साइज बढ़ रही है, लेटिस एनर्जी कम तो मेल्टिंग पॉइंट कम। ये कोवेलेंट होता है तो इसका मेल्टिंग पॉइंट सबसे कम, तो आपका फाइनली आंसर क्या आ जाएगा? Sodium chloride. Clear. Next, the order of basic strength hydroxide. Metals के हाइड्रोक्साइड की और ऑक्साइड की बेसिक स्ट्रेंथ जो होती है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू होती है आयनाइजेशन एनर्जी, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू ही चलती है पॉजिटिव ऑक्सीडेशन स्टेट के। खैर आयनाइजेशन एनर्जी से देख ले तो लिथियम से ज्यादा आयनाइजेशन कम है आयनाइजेशन एनर्जी सोडियम की, सोडियम से कम है पोटेशियम की, पोटेशियम से कम रुबिडियम की, रुबिडियम से कम सीजियम की। तो आयनाइजेशन एनर्जी कम हो रही है तो बेसिक स्ट्रेंथ बढ़ रही है। तो सबसे ज्यादा सीजियम, फिर रुबिडियम, लिथियम, सोडियम, ये आ गया बेसिक स्ट्रेंथ का थर्ड। क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं, Which of the following species is reduced by H2O2? कौन सी स्पीसीज है जो H2O2 से रिड्यूस हो जाएगी? तो H2O2 से Fe plus two, तो F plus one में जाने से ये तो रिड्यूस होगी नहीं, ये रिड्यूस हो जाएगी, ये इसको मैग्नीज प्लस टू में भेज देगा, मतलब प्लस सेवन से प्लस टू में, तो इसका रिडक्शन करेगा। PbS इसका तो ऑक्सीडेशन करेगा क्योंकि PbSO4 बनने वाला है, और यहाँ पे इसका आगे क्या रिडक्शन होगा, प्लस वन इसकी स्टेबल होती नहीं है। कहने का मतलब आपका कौन सा आंसर आ जाएगा, second. Next, A plus H two O base बन रहा है, इसका मतलब ये ऑक्साइड है एन ए टू, और ओ टू बन रहा है B plus H two O N A H plus O two, ये ओ टू नहीं, इसको करना पड़ेगा एच टू ओ टू, इसको क्या कर लेना H two O two, H two O two कर लोगे तो ये परोक्साइड है, बी कौन है परोक्साइड। क्लियर? तो आपका आंसर कौन सा हो जाएगा, ये वाला सेकंड। अगर सुपरऑक्साइड होता है H two O two plus O two आ जाता, ये याद रखना। Clear? Next, which of the following pair of metals from, इसका कर लो नाइट्राइड, इसका क्या बना दो नाइट्राइड, ये थोड़ा सा रह गया। ऑन रिएक्शन विद नाइट्रोजन्स, नाइट्रोजन के साथ कौन से हैं जो रिएक्शन करके नाइट्राइड बनाएंगे, तो लिथियम और मैग्नीशियम। फर्स्ट ए वाले नहीं बनाते, फर्स्ट ए में सिर्फ लिथियम बना पाता है, स्मॉल साइज से इसकी लेटिस एनर्जी ज्यादा होती है इसलिए बाकी नहीं बनाएंगे। Next, when sodium placed in moist air finally change into sodium, तो सोडियम को देखो मॉइस्चर में जाएगा तो ये सोडियम ऑक्साइड और फिर फाइनली हाइड्रोक्साइड बन जाएगा, फिर CO2 मिल जाएगी, इसकी CO2 मिल जाएगी तो ये Na2CO3 में चला जाएगा, व्हाइट पाउडर, फोर्थ आंसर आ जाएगा। ठीक है, next, which of the following is not correct, lithium halide are most covalent among L, बिल्कुल स्मॉल साइज के हैं तो ये कोवेलेंट होते हैं। Halide to more thermal stable, बिल्कुल ये ज्यादा स्टेबल है एज कंपेयर टू इसी के, इसी वजह से तो ये टूट करके फाइनली इसमें आ जाता है और CO2 release करता है। यहाँ बात करें except beryllium halide all halide of second metals are ionic, गलत बात है, मैग्नीशियम के हेलाइड भी कोवेलेंट ही होती है एक मैग्नीशियम फ्लोराइड को छोड़ के, तो ये वाला फॉल्स हो गया। हाँ, इनकी साइज ऑलमोस्टली सेम होती है, मतलब कुल मिला के साइज और चार्ज का रेशियो ऑलमोस्ट सेम होता है, मतलब फाई इनका ऑलमोस्ट सेम होता है आयनिक पोटेंशियल। ये N H three H two C O two, तो ये बन जाएगा अमोनियम कार्बोनेट। ये अमोनियम कार्बोनेट है, ये इससे रिएक्शन करके बना लेगा अमोनियम बाइकार्बोनेट। अमोनियम बाइकार्बोनेट इसकी अगर इससे करवा दें तो सोडियम बाइकार्बोनेट बन जाएगा और बन जाएगा अमोनियम क्लोराइड। फिर ये अमोनियम बाइकार्बोनेट ऐसी, तो अमोनियम बाइकार्बोनेट को अगर हीट करेंगे, हीट करने का मतलब है अमोनियम फॉर्मूला सही कर लेना है, अमोनियम कार्बोनेट बन जाएगा, एच टू ओ बन जाएगी और सी ओ टू बन जाएगी। तो कहने का मतलब ऑक्सीलेट तो कहीं है ही नहीं, तो आपका आंसर कौन सा फॉल्स हो जाएगा यहाँ पे, fourth. Next, which of the following metal on burning in moist air does not give smell of ammonia. तो देखिएगा ये जितनी भी हैं ये एयर से रिएक्शन करते हैं तो आपको पता है ऑक्साइड बनाएँगे और नाइट्राइड बनाएँगे। एक का एग्जांपल दे रहा हूं इसका, ऐसे ही सारे बनाएँगे। मॉइस्ट एयर है मतलब हाइड्रोलाइसिस होंगे, ये हाइड्रोक्साइड बना देगा, ये भी हाइड्रोक्साइड बना देगा, साथ में क्या बनाएगा, अमोनिया। तो अमोनिया की स्मॉल स्मेल कौन दे, देता है, ये सब देंगे, ये नहीं देगा क्योंकि ये एयर में लेके जाओगे ना तो O2 से तो रिएक्शन कर लेता है लेकिन N2 से रिएक्शन नहीं करता लार्ज साइज की वजह से। तो ये सिर्फ ऑक्साइड बनाता है, ऑक्साइड से सिर्फ हाइड्रोक्साइड बनेगा, ये याद रखना मॉइस्ट एयर में। नेक्स्ट, ये आपका आ गया magnesium carbide, react with water forming propyne, सही बात है। C three minus four, C three minus four की स्ट्रक्चर देखिएगा भाई, ये है कुछ ऐसा, माइनस माइनस थ्री, तो सिग्मा है दो और दो पाई बॉन्ड है, दो सिग्मा दो पाई बॉन्ड हो जाएँगे। Next, the fluoride which is most soluble in water due to complex formation beryllium fluoride is maximum soluble. Fluoride की सोल्युबिलिटी नीचे जाने पर बढ़ती है, बेरिलियम फ्लोराइड सबसे कम सोल्युबल होना चाहिए, लेकिन कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन की वजह से सबसे ज्यादा सोल्युबिलिटी रखेगा। नेक्स्ट, ये रहा, हाई टेम्परेचर पे लेंगे तो N2 से रिएक्शन करेगा, ये तो कह रहा है at high temperature nitrogen combine with, तो ये इसको बोला जाता है नाइट्रोलियम मिक्सर, और नाइट्रोलियम मिक्सर की लास्ट में C A C N two plus C nitrolium बना लेता है, कहने का मतलब calcium cyanamide. Next, which is responsible for liquefaction of H two, तो इसके लिए म्यू क्या है, जीरो, और म्यू जीरो होने का मतलब म्यू डायपोल मोमेंट, तो एच टू एच टू के बीच कौन सा फोर्स होगा, weak van der Waals force, dispersion force. तो आंसर कौन सा आ जाएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं बेटा, the solubility order of alkali metal fluoride in water is, fluoride की सोल्युबिलिटी नीचे जाने पर इंक्रीज होती है, तो लिथियम, सोडियम, पोटेशियम और फिर रुबिडियम ये आ जाएगा। लेटिस एनर्जी कम होगी तो सोल्युबिलिटी बढ़ जाएगी।
The ionic mobility of alkali metal ion in aqueous solution is maximum for, तो एक्वस सॉल्यूशन में स्मॉलेस्ट आयन बिकम लार्जेस्ट, सबसे छोटा आयन सबसे बड़ा हो जाता है और सबसे बड़ा वाला सबसे छोटा, तो ये सबसे छोटा हो गया, छोटा हो गया तो इसकी मोबिलिटी ज्यादा होगी, मोबिलिटी ज्यादा होने का मतलब कंडक्टेंस भी ज्यादा होगी। और मोबिलिटी की बात कर रहा है तो आपका कौन आ जाएगा, रुबिडियम। सोल्वे प्रोसेस, तो सोल्वे प्रोसेस में आपको पता है वॉशिंग सोडा बनाने के लिए काम में लिया जाता है। नेक्स्ट, इसके बारे में पूरा स्टडी अपन पहले कर चुके हैं, रॉ मटेरियल क्या होगा, इंटरमीडिएट वगैरह, बाई प्रोडक्ट क्या होगा। The composition of Sorel cement, तो आपका magnesium chloride, magnesium oxide, dot X S two, याद रखना ये फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन है सीधा। The hydration energy of magnesium plus two is larger than that of, ये सोडियम है जो मैग्नीशियम प्लस टू से बड़ा है तो इसकी हाइड्रेशन एनर्जी कम रहेगी, सोडियम की, ए, मैग्नीशियम की ज्यादा रहेगी। Milk of lime react with chlorine, milk of lime Cl two से रिएक्शन करवा दो तो आपका क्या बन जाएगा, ब्लीचिंग पाउडर का कंपोनेंट। क्लियर, ब्लीचिंग पाउडर का कंपोनेंट यहाँ पे बन जाएगा, जिसमें एक क्लोरीन प्लस वन में होगी और एक माइनस वन में। First next, a salt X on heating gives two paramagnetic gases, first is colored and other is colorless and gives apple green color during flame test. Flame test में ग्रीन कलर कौन देता है, बेरियम, तो ये दो आ गए। इसको हीट करेंगे तो आपको पता है बेरियम ऑक्साइड बनेगा और CO2 गैस, एक ही गैस रिलीज होने वाली है। लेकिन यहाँ इसको गर्म करें तो बेरियम ऑक्साइड बनेगा, NO2 बनेगी और O2 बन जाएगी। ये दोनों ही पैरामैग्नेटिक हैं, ये कलर्ड है और ये कलरलेस है, तो आपका कौन सा आ जाएगा, फोर्थ। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट, सीजियम हाइड्रोक्साइड स्ट्रॉन्ग बेस है और पूरी पीरियोडिक टेबल में स्ट्रॉन्गेस्ट ये मान सकते हो आप, सबसे कम आयनाइजेशन एनर्जी इसी की होती है। Which of the following metals is not manufactured by electrolysis, तो एस ब्लॉक वाली तो इलेक्ट्रोलाइसिस से बनती है, इसके अलावा एल्यूमिनियम में भी आपको पता है Hupe's process, Hall Heroult process use की जाती है, इसके लिए नहीं करते, किसके लिए, आयरन के लिए। यहाँ पे तो ब्लास्ट फर्नेस में इसकी क्या की जाती है, आप सीधे से <clears throat> स्मेल्टिंग और फिर उसके बाद में बेसिमराइजेशन किया जाता है। नेक्स्ट, रॉकेट के लिए ये आपको डेटाबेस क्वेश्चन है, इसको थोड़ा ध्यान में रखना है, 90% एच टू ओ टू यूज की जाती है।
Which of the following hydride are generally non stoichiometric? Interstitial hydride, ये नॉन स्टोइकोमेट्रिक होते हैं। Next, what is the product of reaction of H2O with Cl2? तो आपको पता है H2O की Cl2 से रिएक्शन हो तो डिस्प्रोपोर्शनेशन होता है, HCl बन जाएगा, HOCl बन जाएगा, जो आपको पता है अनस्टेबल होता है, आगे जाके HCl और नेसेंट ऑक्सीजन देता है जो ब्लीचिंग एक्शन का काम करती है। तो कौन सा आंसर आ जाएगा? Second. Next, atomic hydrogen is called, atomic hydrogen को क्या कहा जाता है? नेसेंट, मतलब परमाणु हाइड्रोजन। नेक्स्ट, इसके लिए सिंपल सा नॉर्मेलिटी जो होती है वो वॉल्यूम स्ट्रेंथ अपॉन <clears throat> 5.6 बोल दो। मोलरिटी की बात करें तो x is 11.2 हो जाएगा। खैर नॉर्मेलिटी दी है, कितनी दी है? 1.5। एक्स आपको निकालना है, वॉल्यूम 5.6 क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा तो 8.4 आपका यहाँ पर आ जाएगा। क्लियर। नेक्स्ट, अब बात करते हैं water gas is mixture of hydrogen H2। भाप अंगार गैस की बात कर रहा है। भाप अंगार गैस क्या होती है? CO plus H2। ऐसे प्रोड्यूसर गैस होती है CO plus N2। खैर अपने को भाप अंगार गैस पूछा है तो CO याद रखना, H2 के साथ कौन होगा? CO। Next, hydrogen के आइसोटोप कितने हैं? तीन आइसोटोप हैं, प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम, जिसमें पहले वाले दो स्टेबल है और तीसरे वाला ट्राइटियम जो होता है वो रेडियो एक्टिव है। A molten ionic hydride on electrolysis gives H plus ion moving towards the cathode, H plus ion moving towards the anode, H2 is liberated at anode. तो देखो आयनिक हाइड्राइड है तो सपोज करो ये कैल्शियम हाइड्राइड ही ले लो, मोल्टन फॉर्म में इसका इलेक्ट्रोलाइसिस, तो ये प्लस टू है ये माइनस में आएगा, तो ये तो जाएगा एनोड पे, तो एनोड पे जाके H2 बनाएगा, ये जाएगा कैथोड पे, कैल्शियम बन जाएगी, तो एनोड पे H2 बनेगी, H2 is liberated at anode. H plus तो है ही नहीं यहाँ पे, तो ये तो वैसे ही गलत हो गए, और H minus है तो कैथोड पे कैसे जाएगा, अपोजिट इलेक्ट्रोड की ओर जाते हैं। Hydrogen is good reducing agent, hydrogen किसी में भी जुड़ेगा तो उसका अच्छा रिडक्शन रिड्यूसिंग एजेंट माना जाएगा, ठीक है। Next, hydrogen is evolved by the action of very dilute HNO3, very dilute HNO3 के साथ, तो मैग्नीशियम और मैग्नीज ये दो है। हाइड्रोजन अगर इनसे वेरी डाइल्यूट, इनसे अगर आप HNO3 की रिएक्शन करवाओगे तो आपका यहाँ पर कौन सी गैस रिलीज होने वाली है? H2, तो मैग्नीशियम आ जाएगा। क्लियर। बाकी इन सब के पास वेरी डाइल्यूट से रिएक्शन ही नहीं होगी, और रिएक्शन होगी तो ये वाला जैसे ये कर पाएगा तो यहाँ पर NH4OH निकलता है। नेक्स्ट, Which is not true in case of H two O two. H two O two के लिए कौन सा सही नहीं है? It is more stable in basic, गलत बात, ये पहला ही आपका फॉल्स हो गया। क्यों? चाहे एसिडिक हो चाहे बेसिक, दोनों में ही ये ऑक्सीडाइजिंग और रिड्यूसिंग एजेंट का काम करता है। क्लियर? फिर इट्स एक्ट ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, बिल्कुल दोनों में काम करता है, ये हमने बताया। It is decompose by M N O two, बिल्कुल एम एन ओ टू से डिकम्पोज हो जाता है, इसका ऑक्सीडेशन भी कर सकता है, रिडक्शन भी। It behave as reducing agent towards K M N O four, बिल्कुल ये प्लस सेवन में है तो इसको मैं प्लस टू में ले आएगा, फर्स्ट आंसर रहेगा। Next, what is the role of gypsum C S O four dot two H two O. तो जिप्सम है उसका क्या रोल है सीमेंट के जमने में? तो उसकी जो सेटिंग टाइम है उसको कम कर देता है ये जमने के टाइम को, स्लो डाउन, जो जमने की प्रक्रिया टाइम के जमने की प्रक्रिया को कम कर देता है, थोड़ा टाइम मिल जाएगा जमने के लिए, तुरंत नहीं जमेगा, ठीक है। Crude sodium chloride obtained by crystallization of brine solution, brine solution does not contain, तो मैग्नीशियम सल्फेट नहीं होता ब्राइन सल्फेट में। Clear? Next, which of the following alkali metal chloride MCl form hydrate salt. First time में सिर्फ ये ही हाइड्रेटेड फॉर्म में जा सकता है, कौन? Lithium. And amphoteric hydroxide, amphoteric hydroxide कौन सा है? ये एसिड से भी रिएक्शन कर सकता है और बेस से भी। जितने भी एम्फोटेरिक मेटल्स होते हैं, जैसे बेरिलियम हो गया, एल्यूमिनियम हो गया, टिन हो गया, लेड हो गया, जिंक हो गया, इनके oxide, hydroxide and hydrated form सभी एम्फोटेरिक होते हैं। The suspension of slaked lime in water is known as milk of lime, दूध या पानी कहा जाता है इसको। Next, the incorrect statement among the following regarding beryllium के regarding, it is a rendered passive by nitric, बिल्कुल नाइट्रिक के लिए ये पैसिव रहता है, ये बात बिल्कुल सही है, इनकरेक्ट देखना है, क्योंकि बेरिली-, बेरिलियम को जब आप कंसंट्रेट एच एन ओ थ्री में लेके जाओगे तो इसके ऊपर बेरिलियम ऑक्साइड की लेयर आ जाएगी, बेरिलियम ऑक्साइड इनर्ट नेचर का होता है, रिएक्शन नहीं करेगा, बिल्कुल ये कार्बाइड बन जाता है। इसका जब हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो मीथेन गैस निकलती है। हालाँकि बेरिलियम सीधा ना करके ऑक्साइड बनाते हैं, फिर ऑक्साइड से रिएक्शन करवा के कार्बाइड बनाया जाता है। इट्स सॉल्ट रियली, ये गलत बात है, बेरिलियम के ऑलमोस्ट कंपाउंड कोवेलेंट है तो सभी लगभग, तो कोवेलेंट का तो हाइड्रोलाइसिस बहुत आसानी से होता है, तो ये बात गलत हो गई। हाँ, इनके हाइड्राइड चाहे डायमेरिक फॉर्म में हो चाहे पॉलीमेरिक में, वो हमेशा ही इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट रहेंगे।
Which pair form same gas product with water, तो ये आ जाएगा। क्यों, इससे पहले कैल्शियम की एच टू ओ से करवा दो तो कैल्शियम ऑक्साइड बन जाएगा और एच टू बन जाएगी, फिर एक्सेस में है तो आगे और रिएक्शन हो जाएगी तो ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। सीधे ही बनाओगे तो भी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड प्लस एच टू। यहाँ की अपन बात करें, इसका एच टू ओ से करवाते हो तो calcium hydroxide plus H two gas यहाँ से लिबरेट हो जाएगी। सेम गैस इज प्रोडक्ट, दोनों में ही कौन सी गैस रिलीज हो रही है, एच टू। बाकी यहाँ पे देखा जाए ना, अगर इसका करवाते हो सोडियम तो दे देगा एच टू, लेकिन इसका करवाओगे ना तो एन ओ एच ही बनेगा, ऑक्साइड से सिर्फ बेस बनेंगे, याद रखना। Which compound form H two O two with H two S O four, याद रखें एक तो पेरोक्साइड, एक होता है सुपरऑक्साइड, ये दोनों ही डाइल्यूट H two S O four से रिएक्शन करवाए ना तो ये तो बनाएगा salt plus H two O two और ये बनाएगा salt superoxide plus H two O two plus O two भी यहां से रिलीज होगी। तो यहाँ पे पेरोक्साइड कौन सा है, ये रहा। नेक्स्ट, ये अच्छा क्वेश्चन है। मेटल की एयर से, एयर में N2 भी होती है और O2 भी होती है, तो यहां पर क्या बन जाएगा, मैग्नीशियम मेटल ऑक्साइड भी बन जाएगा और मेटल नाइट्राइड भी बन जाएगा। ठीक है, एक एग्जांपल ले लेता हूं, जैसे बेरिलियम की बात कर लूं, एक मिनट ये समझो, छोड़ो एक मिनट, इसको थोड़ा इजी बनाते हैं। ये आपकी कोई मेटल हो गई, ये कह रहा है एयर, एयर से रिएक्शन कर रहा है, तो एयर में O2 भी है और N2 भी है, तो यहाँ पे फ्यूम्स आएंगे, इसी को पूछ लो, फ्यूम्स किसका आता है, अमोनियम क्लोराइड का। तो यहाँ पे नाइट्रोजन एंटर होनी चाहिए, मतलब नाइट्रोजन से रिएक्शन कौन करता है, लिथियम कर लेगा, लेकिन सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम और सीजियम ये नाइट्रोजन से रिएक्शन नहीं करते। ठीक है, जैसे सपोज करो मैं इसकी मैग्नीशियम की बात करूं तो ये क्या बना देगा, मैग्नीशियम ऑक्साइड बन जाएगा और मैग्नीशियम नाइट्राइड बन जाएगा। ये लो, फिर एच ओ एच कराओ तो इसका एच ओ एच करवा दो तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड बन जाएगा प्लस अमोनिया बन जाएगी। अमोनिया पे एच सी एल मिलाओ तो ये अमोनियम क्लोराइड के फ्यूम्स आ जाएंगे। तो ऐसा काम कौन कर सकते हैं, फर्स्ट ये इनके अलावा सब कर सकते हैं। तो लिथियम सोडियम ये कट गए, लिथियम कर देगा, सोडियम नहीं करेगा, मैग्नीशियम कर देगा, लिथियम मैग्नीशियम पोटेशियम नहीं करेगा, लिथियम कर देगा, मैग्नीशियम कर देगा और बेरियम। तो कौन सा आंसर आ जाएगा, फोर्थ। तो ये था आपका Bio-Chem. I hope सबका अच्छा गया होगा। क्लियर? ओके, thank you, जय CLC.